Welcome dear student. आज हमने पिछले क्लास में जो हमने एनालिसिस देखा था कि नीट में पिछले 10 सालों में कैसे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं केमिस्ट्री में और किस किस टॉपिक से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस डिमांड किए जाते हैं, कौन से टॉपिक हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनको स्किप करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, ये सारी बातों को हम लोग कवर कर चुके थे। आज उस एनालिसिस के बिहाफ पे प्यारे बच्चों हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा आज का पहला segment, that is ATOMIC STRUCTURE। अच्छा, ATOMIC STRUCTURE स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बातें ज़रूर बताना चाहूँगा कि ये जो चैप्टर है ना, ये ऐसा चैप्टर है जिस पे सवाल ना बने ना, ऐसा इतिहास में कभी हुआ नहीं है। पिछले 10 साल हो या 20 साल का आप रिकॉर्ड चेक कर लेंगे, इनफैक्ट 2014 तक ATOMIC STRUCTURE चैप्टर के ना 3 टू 4 क्वेश्चन से डिमांड में आते थे। 3 टू 4 क्वेश्चन, आप समझ सकते हैं आउट ऑफ 45 क्वेश्चन 3 टू 4 क्वेश्चन कितना मैटर करता है। और है भी ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा, बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल फीचर्स को कवर करता है। तो 2013, 2014 दोनों में ही, दोनों ही सालों में तीन-तीन सवाल आए हैं, ठीक है। उसके पीछे भी यही सिलसिला जारी रहा, पर ट्विस्ट आया 2015 से। 2015 में ATOMIC STRUCTURE का क्या है, उस समय पेपर कैंसिल हुआ था, ठीक है, लीक हुई थी 15-16 में, फिर सुप्रीम कोर्ट उसके बाद काफ़ी स्ट्रिक्ट हुई। और आज के डेट में आपको ही पता है, आप अगर नीट का एंट्रेंस दिलाने जाते हैं तो बहुत सारा, अ, रूल्स रेगुलेशंस आपको फॉलो करना रहता है, ठीक है, क्योंकि गाइडलाइन वैसी आ गई नीट के पेपर को लेकर सुप्रीम कोर्ट की। तो 2015 में जब पहला पेपर हुआ ना, तो वो पेपर में एक क्वेश्चन आया, बट जब कैंसिल होकर दूसरा पेपर लिया गया तो उसमें ATOMIC STRUCTURE के दो क्वेश्चन आए थे। एज वेल एज 16 में भी सेम यही ट्रेंड रहा। और 2017 में, 2017 में बच्चों ATOMIC STRUCTURE से केवल एक सवाल आया। 18th में भी अगर देखेंगे तो भी केवल एक सवाल आया। 2019 में दो सवाल आए, फिर 2020 की बारी केवल एक सवाल, और 2021 में आप एक्सपेक्ट करिए कि इस साल दो सवाल पूछे जाने की पूरी उम्मीद है, हो सकता है ज्यादा भी आ जाए, ठीक है। तो हम स्टार्ट करेंगे ATOMIC STRUCTURE के पिछले 15 साल का एनालिसिस। अब मैं 15 साल इसलिए ले रहा हूं डियर स्टूडेंट्स क्योंकि देखिए मैं इस एनालिसिस में ना पूरा का पूरा चैप्टर, ऐसा नहीं कि ये क्वेश्चन आए होंगे और हम उसको सॉल्व करके आंसर सी आएगा बी आएगा ऐसा करने वाले, बिल्कुल नहीं। मेरा ये प्रयास है, ये वीडियो हो सकता है थोड़ा एक घंटे के आसपास का बन जाए, बट इस एक घंटे के वीडियो में पिछले 15 साल के पेपर्स को लेकर हम पूरा का पूरा चैप्टर का एक एक इंडिविजुअल कॉन्सेप्ट से गो थ्रू हो जाएंगे ना, मतलब आपके लिए पूरा चैप्टर रिवाइज होने वाला है, ठीक है, क्वेश्चन के हेल्प से। और 10 साल 15 साल के क्वेश्चन ही रियल पैटर्न है।
इनफैक्ट पाँच साल के last year five last five years के क्वेश्चन मैटर करता है, क्योंकि अब ट्रेंड चेंज हुआ है, अब कंपटीशन बढ़ा है, जो स्टूडेंट है वो मेंटली मैच्योर आ रहे हैं, तो इस हिसाब से ना क्वेश्चन के लेवल को भी बार बार चेंज किया जाता है। पर फिर भी हम लोग लास्ट फिफ्टीन ईयर्स का पूरा का पूरा एक रिव्यू लेंगे और उसके थ्रू इंटायर चैप्टर के ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट से मैं आपको रूबरू कराऊँगा। और आप यकीन मान लीजिए ये सेशन आपके लिए इतना हेल्पफुल रहने वाला है कि आप खुद मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या पूरे चैप्टर का हम एक बार ओरल रिवीजन कर पाए कि नहीं, क्या ये आपके लिए फायदेमंद रह पाया कि नहीं, आप मुझे कमेंट करके रिप्लाई करिएगा, ठीक है। मैं बार-बार आप लोग के बेहतर से बेहतरीन पढ़ाई के लिए अलग-अलग नए-नए फीचर्स, नए टेक्निक्स लेते आ रहा हूँ। जितना भी मेरे से संभव हो सकता है मैं आपके लिए कर रहा हूँ। आपके थोड़े से प्यार, थोड़े से सपोर्ट की मैं उम्मीद करूँगा और मुझे पता है कि मेरे बच्चे मुझे अपना भरपूर प्यार और भरपूर समर्थन देंगे। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला सेशन, ATOMIC STRUCTURE 2019 में आया हुआ क्वेश्चन। देखिए 2020 में जो क्वेश्चन आया था ना, वो बड़ा सिंपल सा आया था। उसमें एक एटम था और उसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे सवाल पूछा था। हालाँकि वैसा ही एक सवाल और है, ठीक है, तो आपको वो दिख जाएगा आराम से। 2019 नीट के पेपर में क्या पूछा गया था कि which of the following series of transition in the spectrum of hydrogen atom falls in visible region. Hindi में भी मैं बोल देता हूं, मैं बाईलैंग्वेज लूँगा पूरा का पूरा सेशन को। कहता है कि निम्न में से कौन सी श्रेणी हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की दृश्य प्रकाश क्षेत्र में पाई जाती है? कौन से क्षेत्र में पाई जाती है? विजिबल रीजन में। याद रखिए कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम जो था ये अपने आप में क्या है, तो ये एक एमिसिव स्पेक्ट्रम है और साथ ही साथ इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन एक शेल से दूसरे शेल में जंप करता है, जिसके कारण एनर्जी में डिफरेंस होता है। पूरा कॉन्सेप्ट समझना ना, एमिटिंग टाइप का स्पेक्ट्रम रहता है ये, या एमिशन स्पेक्ट्रम बोलते हैं। स्पेक्ट्रम दो टाइप का है, एब्जॉर्प्शन और एमिशन, अवशोषण और उत्सर्जन। तो ये एमिशन टाइप लाइन स्पेक्ट्रम है। कौन? Hydrogen spectrum. कौन? Hydrogen spectrum. ऐसा पूछ सकता है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के लिए क्या सही है, तो emission type line spectrum. Okay, दूसरा इसमें क्या बात होती है, तो इसमें फाइव सीरीज आती है और ये सीरीज किसके लिए डिफाइंड होती हैं, तो ये सीरीजेस डिफाइंड होती हैं वेवलेंथ के लिए, तो या वेव नंबर के लिए। तो wave number is equal to होता है बच्चों one by wavelength, one by lambda, और ये इक्वल आता है R Z square one upon N one square minus one upon N two square. और यहाँ हमेशा जानने वाली एक बात याद रखना कि एन टू की वैल्यू एन वन की वैल्यू से हमेशा क्या होगी, ज्यादा होगी।
ये वेव नंबर देता है, उसी से डिफरेंट टाइप की वेवलेंथ मिलती है। और ये जो पूरा हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम होता है प्यारे बच्चों, वो फाइव सीरीज में, जनरली फाइव सीरीज एक्चुअल में होते सिक्स सीरीज है, पर हमारे सिलेबस में फाइव सीरीज होता है। फाइव सीरीज में क्लासिफाइड किया जाता है। पहली सीरीज आती है आपकी लाइमन सीरीज, फिर आता है बामर सीरीज, फिर थर्ड आता है पाश्चन सीरीज, फोर्थ आता है ब्रैकेट सीरीज, और एक फिफ्थ और सीरीज होती है जिसको हम लोग पीफंड या फुंड सीरीज भी बोलते हैं। ठीक है, हिंदी में भी यही यही नाम है इनका, क्योंकि ये सब किसी न किसी साइंटिस्ट के नाम है जिन्होंने इनको डिस्कवर किया था। आपसे पूछा गया था सवाल कि कौन विजिबल रीजन में है, कौन सी सीरीज विजिबल रीजन में है, दृश्य प्रकाश क्षेत्र में है। तो याद रखना जो लाइमन सीरीज होती है ना बच्चों, जो लाइमन सीरीज है ये अल्ट्रा वायलेट रीजन में रहती है। ये कौन से रीजन में रहती है? पराबैंगनी क्षेत्र में। जो बामर सीरीज है ये इकलौती सीरीज है जो आपकी विजिबल रीजन में रहेगी। तो ये क्वेश्चन बनता है कि विजिबल रीजन में कौन सी सीरीज है, तो बामर सीरीज है। ठीक है, और पाश्चन, ब्रैकेट और फंड ये तीनों के तीनों सीरीज इंफ्रारेड रीजन में रहती हैं और रक्त प्रकाश के क्षेत्र में रहती हैं। एक और सीरीज आती है हम्फ्री सीरीज, ठीक है, तो वो फार इंफ्रारेड में रहती है। तो आपसे कभी-कभी इसी से घुमा घुमा के सवाल पूछ दिया जाएगा कि कौन सी सीरीज किस रीजन में है, तो याद रखेंगे आप लोग। मैंने सारी सीरीजेस को बताया कौन कहाँ लोकेटेड रहेगा। चलिए बच्चों अब नेक्स्ट सवाल में आते हैं हम लोग। नेक्स्ट सवाल हमसे क्या पूछा गया है, नेक्स्ट सवाल हमसे डिमांड कर रहा है कि orbital having three angular node and three total nodes is, और चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। ठीक है, होप सो आपको ये सवाल अच्छे से समझ में आ रहा होगा या पढ़ा पा रहा होगा। थोड़ा सा जल्दी जल्दी में बनाना पड़ रहा है क्योंकि अभी हाल फिलहाल में ही नीट के डेट अनाउंस हो चुके हैं, तो मैं भी चाहता हूं कि मैं जल्दी से जल्दी आप लोग के लिए जितना हो सके मेरे तरफ से मैं अपने प्रयास को कंप्लीट करूं और आप लोग के लिए फायदेमंद रहे, इस चीज़ की मैं उम्मीद करता हूं। तो प्यारे बच्चों आपसे पूछ दिया गया है कि थ्री एंगुलर नोड, तो एक तो पहले कॉन्सेप्ट आप याद रखिए कि जो टोटल नोड्स आते हैं ना, जो टोटल नंबर ऑफ नोड्स आते हैं, नोड्स का मतलब ऐसा पॉइंट जहां पर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जीरो हो। जहां इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है उसको हम लोग बोलते हैं ऑर्बिटल कक्षक, और जहां इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की occurrence of probability of electron is zero, at this particular point is known as nodes, मतलब इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रायिकता शून्य होगी। जो टोटल नोड्स आता है उसके लिए फॉर्मूला याद रखना n minus one, where n is what, principal quantum number की वैल्यू। ठीक, अब ये जो टोटल नोड रहता है ना ये दो भाग में बंटता है बच्चों। एक आता है आप लोग का एंगुलर नोड, क्या आता है एंगुलर नोड, हिंदी में इसको कोणीय नोड के नाम से जानेंगे। और एक आता है आपका रेडियल नोड, ठीक है, दूसरा क्या रहेगा रेडियल नोड, इसी को हम लोग स्फेरिकल नोड या गोलीय नोड के नाम से भी जानते हैं। इनके फॉर्मूले याद रखना, जो एंगुलर नोड होता है ना बच्चों वो सीधे सीधे एजिमुथल क्वांटम नंबर एल के वैल्यू के इक्वल होता है।
बट जो रेडियल नोड होता है वो होता है n minus L minus one, ठीक है। इन दोनों को अगर आपस में ऐड करोगे तो n minus one automatically आएगा ही, ठीक है। आपसे पूछा गया बच्चों कि orbital having three angular node, three angular node का मतलब हम लोग समझ गए, एंगुलर नोड किसके इक्वल है, एल के, तो एल की वैल्यू हमें यहाँ से कितनी मिल गई, थ्री मिल गई। और साथ ही साथ बोलता है थ्री टोटल नोड, तो भैया टोटल नोड सबको पता है, जो टोटल नंबर ऑफ नोड्स आते हैं वो होते हैं एन माइनस वन। और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि टोटल नोड्स कितने दिए हैं, थ्री इक्वल टू क्या हो गया एन माइनस वन, तो एन की वैल्यू हमें एट the last कितनी मिली, फोर मिली। तो आप समझ गए एन फोर है, एन फोर है और एल की वैल्यू थ्री है, तो वो कौन सा, आपसे पूछा गया है कौन सा ऑर्बिटल होगा, तो क्लियर हो गया ना, फोर एफ। कौन सा ऑर्बिटल होगा, फोर एफ। कैसे पता चला, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं कि अगर एल की वैल्यू जीरो वन टू थ्री ऐसे कर लेना, और यहाँ पर एस पी डी एफ ये चार अपने ऑर्बिटल्स आते हैं। तो अगर एफ, आपकी एल की वैल्यू थ्री थी तो फिर फोर एफ हमारा फाइनल आंसर होगा, जो कि ऑप्शन में भी मौजूद है। नीट, उड़ीसा नीट में 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, मैंने इससे रिलेटेड पूरे कॉन्सेप्ट बता दिए। और नोड और एंटी नोड पे बच्चों सवाल पूछा जाना अभी ट्रेंड में चल रहा है ना, जेईज में भी कंटिन्यू पिछले तीन सालों में सवाल आए हैं नोड एंटी नोड पे, और सेम पैटर्न नीट भी फॉलो कर रहा है। तो इस नोट्स से बाहर आप लोगों को कुछ भी नहीं जानना है, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले कि मेरे पास, अ, फोर डी है, इसमें टोटल एंगुलर नोड कितने आएँगे, तो आप समझ गए यहाँ पर एन की वैल्यू कितनी है फोर, एल की वैल्यू कितनी है भैया टू, क्योंकि डी के लिए एल की वैल्यू टू होती है। एंगुलर नोड अगर हमसे पूछता तो हम क्लियर हो गए ना। आप बताओ मुझे एंगुलर नोड किसके इक्वल है, एंगुलर नोड एल के इक्वल है, मतलब टू होगा। टोटल नोड पूछता या रेडियल नोड पूछता, सुनिएगा रेडियल नोड पहले पूछता है, अगर रेडियल नोड पूछता तो वो प्यारे बच्चे वो होता है n minus L minus one. N कितना है फोर माइनस टू माइनस वन, मतलब रेडियल नोड कितना आता वन। और टोटल नोड निकालने जाता तो या तो आप एन माइनस वन कर दीजिए तो फोर माइनस वन कितना आ गया थ्री, या तो आप इन दोनों को जोड़ दीजिए, इन दोनों को जोड़ेंगे तो भी कितना आएगा थ्री। तो ये node, anti node, angular node, radial node सबसे रिलेटेड पूरे कॉन्सेप्चुअल फीचर्स को मैंने आपके सामने रख दिया। और हम एक एक सवाल को ऐसा ही पढ़ेंगे, मतलब अब आपसे एंगुलर नोड, रेडियल नोड से रिलेटेड सवाल पूछे तो आपसे हंड्रेड एंड टेन परसेंट लगना चाहिए, ठीक है। चलो दोस्तों आगे बढ़ जाते हैं, इसको स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग एक बार। चलिए next question please, here our next question. ये रहा अगला सवाल आपके सामने। क्या पूछा जा रहा है कि four D, sorry, four D, five P, five F और सिक्स डी ऑर्बिटल Are arranged in order of decreasing energy, मतलब इसको ऊर्जा के घटते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है भाई। कौन कौन से दिए हुए हैं हमारे पास? फोर डी दिया है और दिया है फाइव पी दिया है, देन फाइव एफ दिया है और देन सिक्स पी दिया है। सिंपल। प्यारे बच्चों, आप सबको पता है कि कोई भी जो एनर्जी का वैल्यू आता है ना, वो आउफबाउ स्कीम से आता है और आउफबाउ लॉ को ही हम लोग एन प्लस एल का लॉ भी बोलते हैं। यहाँ पर कुछ नहीं करना है, आप एन और एल की वैल्यू को ऐड कीजिए। तो यहाँ सीधे सीधे भैया एन की वैल्यू कितनी दिख रही है, फोर। और अभी अभी मैंने आपको बताया था कि जो एल की वैल्यू होती है ना, जीरो वन टू थ्री करना, एस पी डी एफ करना, ठीक। तो यहाँ डी है तो फोर प्लस टू कितना आया, सिक्स आया। यहाँ फाइव प्लस वन फिर से कितना आया, सिक्स। भैया पी है ना, पी के लिए एल कितना होता है, वन होता है। यहाँ आ गया बच्चों फाइव प्लस थ्री कितना, एट, और ये हो गया सिक्स प्लस वन कितना आया, सेवन। आउफबाउ ने ये कहा था कि जिसके लिए एन प्लस एल की वैल्यू ज्यादा होती है उसकी एनर्जी लेवल भी ज्यादा होती है। तो आप समझ पाए कि इस बार सबसे हाईएस्ट एनर्जी लेवल किसके पास है, तो हाईएस्ट एनर्जी लेवल इसके पास है, मतलब फाइव एफ की एनर्जी मैक्सिमम है। उसके बाद किसके पास है, तो सिक्स पी के पास है। चलिए ऑप्शन तो हम लोग को खैर मिल जा रहा होगा, मतलब ये ऑप्शन तो कैंसिल हो चुका है, ये ऑप्शन भी कैंसिल हो चुका है। अब five F six P, five F six P option A और डी दोनों में है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि एन प्लस एल का जो इन दोनों के लिए वैल्यू है वो क्या है, कॉमन है। तो यहाँ आउफबाउ ने एक और नई चीज बतलाई थी कि अगर मान लीजिए एन प्लस एल की वैल्यू कॉमन आ जाए, सेम आ जाए, तो आप उस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन पहले भरेंगे, मतलब वो ऑर्बिटल मिनिमम एनर्जी रखेगा जिसके लिए एन की वैल्यू भी मिनिमम होगी। तो मेरे प्यारे बच्चों, पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, फोर डी में कि फाइव पी में? तो आप समझेंगे फोर डी में। इसका मतलब फोर डी की एनर्जी कम थी तभी तो उसमें पहले इलेक्ट्रॉन गया ना। तो क्लियर हो गया कि फोर डी की एनर्जी कम होगी और सॉरी फोर डी की एनर्जी कम होगी ना, डिक्रीजिंग ऑर्डर है ये, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है, मतलब कि एनर्जी का अगर डिक्रीजिंग ऑर्डर में है तो फाइव पी को हम लोग पहले रखेंगे और फोर डी को हम सबसे लास्ट में रखेंगे। तो बिल्कुल हमारे पास ऐसा ऑप्शन है, कौन सा ऑप्शन है तो आप साफ देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर ए। तो इस पॉइंट को भी आप लोग नोट कर लीजिए। आउफबाउ थ्योरी से रिलेटेड नीट 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन, ठीक, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग भी। चलिए हम हटा रहे हैं अब इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लाते हैं बच्चों। एक एक सवाल से पूरा कॉन्सेप्ट हमको रिकॉल करते जाना है ना। ये सवाल देखिए जबरदस्त, पूरा का पूरा तीन से चार टॉपिक हम लोग यहाँ पर खींचेंगे, कवर करेंगे, बने रहना साथ में। बोल रहा है which one is a wrong statement, कौन सा असत्य कथन है। Option one, total orbital angular momentum of electron in s orbital is equal to zero, मतलब एस कक्षक के लिए कुल, अ, कक्षक कोणीय संवेग का मान बोलता है शून्य आएगा। तो पहली बात तो समझिए कि जो एंगुलर मोमेंटम हम लाते हैं ना, वो कैसे लाते हैं, पहले वो फॉर्मूला जान लीजिए।
ये याद करेंगे सब लोग, कमेंट करके भी बता सकते हो। Angular momentum M V R equal to आप याद रखना h upon two pi root में L into L plus one होता है। और यहाँ एल क्या है प्यारे बच्चों? एजीमुथल क्वांटम नंबर, मतलब द्विगंशी क्वांटम संख्या का मान। अभी अभी आपने देखा कि एल की वैल्यू जीरो हो तो एस ऑर्बिटल, वन हो तो पी ऑर्बिटल, टू हो तो डी और थ्री हो तो एफ। सिंपल। इसी फॉर्मूले में आप रखिए, आप लोग को इसका एंगुलर मोमेंटम मिलते जाएगा। तो मान लीजिए अगर मैंने एल की वैल्यू एस के लिए अगर बात की तो यहाँ जीरो रखूंगा और जीरो इंटू कुछ भी करने से कितना आएगा, जीरो ही आएगा। अगर मैं बात करूंगा पी की, तो पी के लिए प्यारे बच्चों यहाँ पर आप वन रखेंगे तो one into one plus one मतलब टू, तो ये आ जाएगा root two h upon two pi. Solve इसको मैं करूंगा तो ये आ जाएगा h upon root two pi, ठीक है, ये पी के लिए हो गया। ऐसी अगर मैं बात करूं डी की, तो डी के लिए आपको एल की वैल्यू कितनी पुट करनी है, टू पुट करनी है। तो टू इंटू थ्री कितना आया, root six h upon two pi. Solve करेंगे तो ये root three by two h by pi आएगा। एच क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू है, ठीक। और अगर एफ के लिए बात करनी होगी प्यारे बच्चों तो यहाँ थ्री रखना, तो थ्री इंटू फोर मतलब कि root twelve h upon two pi. अब रूट ट्वेल्व को तो हम सबको पता है टू रूट थ्री लिखा जाता है, वो टू और नीचे का टू कैंसिल होने से केवल क्या बचेगा, root three h upon pi. तो आपसे पहला ही स्टेटमेंट पूछा गया था, क्या पूछा गया था कि क्या एस ऑर्बिटल के लिए एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू जीरो होगी। तो आप साफ साफ देख पा रहे हैं कि क्या एस ऑर्बिटल के लिए एंगुलर मोमेंटम जीरो होता है, तो बिल्कुल होता है। मतलब ये तो हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट नहीं है। बट इस एक लाइन को समझाने के लिए मैंने आपको पूरा का पूरा एंगुलर मोमेंटम का कॉन्सेप्ट क्लियर करवा दिया। याद रखना, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम अगर पूछे, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम तो ये फॉर्मूला, ठीक है। और अगर ऑर्बिट एंगुलर मोमेंटम पूछे तो N H upon two pi, N H upon two pi, वो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पे डिपेंड करेगा। Orbital angular momentum azimuthal quantum number द्विगंशी क्वांटम संख्या पे डिपेंड करता है। और कक्षा कोणीय संवेग मुख्य क्वांटम संख्या, उसका फॉर्मूला क्या बताया मैंने, N H upon two pi. जैसे बोलेगा फिफ्थ शेल के लिए एंगुलर मोमेंटम कितना आएगा, फिफ्थ शेल फिफ्थ ऑर्बिट पूछ रहा है, मतलब five h upon two pi, two point five h by pi, I I T का पूछा हुआ क्वेश्चन है वो, ठीक है। सिमिलरली, सिमिलरली प्यारे बच्चों इसमें भी ये भी जान लेना कि ये जो पी ऑर्बिटल का है ये ऑलरेडी आपका नीट की शोभा बढ़ा चुका है, ठीक है। ये इतना मैं क्यों बताया, क्योंकि ये जो है डी ऑर्बिटल का, ये आईआईटी में भी आ चुका है, ये नीट में भी आ चुका है। तो इसीलिए हम कॉन्सेप्ट को ऐसा कवर कर रहे हैं ना, हमारा टारगेट ये नहीं है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा सही है गलत है मैं उसको पहचानूं।
हम पूरा चैप्टर रिवाइज कर देना चाह रहे हैं ना विद इन वन आवर, ठीक है, लास्ट पंद्रह साल के पेपर में यही बात मैं शुरू में कह रहा था। और कैसा लग रहा है आपको ये पूरा वीडियो, आप लोग कमेंट करके जरूर बताओ, क्योंकि आपकी एनर्जी ना मुझ तक नहीं पहुंच रही है, इसलिए मैं भी ना थोड़ा सा ना हतोत्साहित हो जा रहा हूँ, ठीक है। चलो प्यारे बच्चों, ये एंगुलर मोमेंटम वाला स्टेटमेंट तो सही था, इसको हम लोग बाय बोलते हैं। ऑप्शन बी पे थोड़ा सा चेकिंग करते हैं। बोल रहा है an orbital is designated by the three quantum numbers while an electron is an atom designated by four quantum number. समझना, बोल रहा है कि एक कक्षा जो होता है ना, तीन क्वांटम संख्याओं से निर्धारित किया जाता है और वहीं इलेक्ट्रॉन चार के साथ। एक एग्जांपल ले लेता हूं मैं, फॉर एग्जांपल ये एग्जांपल है, मान लो ये वन एस है, ये क्या है, वन एस ऑर्बिटल है। तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान देना कि अगर मैं इस इलेक्ट्रॉन के लिए एन की वैल्यू लूंगा तो वो वन लूंगा, इसके लिए भी अगर बात करूंगा तो इसके लिए भी एन कितना लूंगा, वन लूंगा। इसके लिए अगर मैं एल की बात करूंगा तो जीरो लूंगा, क्यों, क्योंकि एस ऑर्बिटल है। इसके लिए भी एल कितना लिया जाएगा, जीरो। इसके लिए एम की वैल्यू लूंगा वो भी जीरो लूंगा, क्योंकि जो एम की वैल्यू होती है आप सबको पता है माइनस एल से जीरो से प्लस एल के बीच में रहती है। तो भैया जीरो है तो एम की वैल्यू दोनों ही केस में जीरो जीरो आएगी। बट जब मैं इसके स्पिन क्वांटम नंबर की वैल्यू लूंगा ना, तो ये अपवर्ड स्पिन के कारण ये क्या लिया जाएगा, प्लस हाफ, और ये डाउनवर्ड स्पिन के कारण क्या लिया जाएगा, माइनस हाफ। हालांकि ऐसा प्लस हाफ अपवर्ड को और डाउनवर्ड को माइनस हाफ ऐसा एनसीईआरटी में दिया रहता है, बट एक्चुअल में आप किसी को भी प्लस और किसी को भी माइनस ले सकते हो, because ये जो स्पिन क्वांटम नंबर रहता है ये मैकेनिकल ओरिएंटेशन को एक्सप्लेन करता है। मतलब एक प्लस तो दूसरा माइनस, अगर क्लॉकवाइज प्लस तो anti clockwise minus, anti clockwise plus तो क्लॉकवाइज माइनस। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है, बट हाँ एनसीईआरटी के बुक में अपवर्ड को प्लस ही लेना है और डाउनवर्ड को माइनस ही लेना है। तो बात आप यहाँ समझे कि जब बात ऑर्बिटल की हो रही थी तब वो तीन क्वांटम नंबर से डिजिग्नेटेड होता था, बट जब बात इलेक्ट्रॉन की होती है तो इलेक्ट्रॉन आप देख पा रहे हो कि चौथे क्वांटम नंबर में क्या हो रहा है, डिफर कर जा रहा है, परिवर्तित हो जा रहा है। मतलब ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है कि अगर ऑर्बिटल की बात होगी तो तीन क्वांटम नंबर होंगे, और जब बात इलेक्ट्रॉन की होगी तो केवल तीन क्वांटम नंबर देख के आप इलेक्ट्रॉन के बारे में नहीं बताएंगे, क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन की चौथी प्रॉपर्टी और इसकी चौथी प्रॉपर्टी अलग अलग आ रही है। ठीक है बबुआ, तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही निकला। हमसे पूछा गया है रॉन्ग स्टेटमेंट, असत्य कथन। ठीक है, तीसरा देख लेते हैं। बोल रहे थे electronic configuration of nitrogen atom is one s two, two s two, two p three होता है, सबको पता है सेवन होते हैं ना नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर, तो सेवन में one s two, two s two, two p three. But आप यहाँ देख पाएंगे कि ये दोनों अपवर्ड स्पिन में है और ये वाला इलेक्ट्रॉन कहाँ है, डाउनवर्ड स्पिन में। ये हंड्स के लॉ को इनवैलिड कर रहा है ना, हुंड के नियम को।
आप सबको पता है कि जब तक पूरे एक एक इलेक्ट्रॉन जब भरे जाते हैं, सारे के सारे अपवर्ड स्पिन में रहते हैं। जब पेयरिंग होती है, युग्मन की घटना शुरू होती है ना, तब डाउनवर्ड स्पिन शुरू होता है। मतलब ये वाला स्टेटमेंट गलत था। मतलब हमारे लिए, हम सब, हमको तो रॉन्ग ही स्टेटमेंट पूछा गया था ना, हमारे लिए यही वाला स्टेटमेंट क्या था, सही था। ठीक है, एक काम करो तो आप लोग इसको भी स्क्रीनशॉट लो। अब मैं इस कॉन्सेप्ट पे आता हूं, इसमें मैं तुम लोग को एक बहुत यूनिक सी चीज बता रहा हूं, इसको थोड़ा सा मैं डिटेल में आऊंगा ना बच्चों, ध्यान दीजिएगा। हमारा आंसर तो मिल चुका हमें, बट सवाल में चौथा ऑप्शन ना सिखाने के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत जरूरी है। बोल रहा है द वैल्यू ऑफ एम, मतलब मैग्नेटिक क्वांटम नंबर की वैल्यू डीजेड स्क्वायर के लिए जीरो होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों आप एक बात याद रखना, क्या बात याद रखना कि जब हम बात करेंगे ना जेड की, सॉरी डी ऑर्बिटल की, तो डी में ना हम सबको पता है कि पांच होते हैं। डी में कितने ऑर्बिटल्स आते हैं, पांच। कौन कौन से, तो याद रखिएगा D X Y, D Y Z, D Z X, D X square Y square और लास्ट में आता है डी जेड स्क्वायर। इन सब के लिए एम की वैल्यू याद रख लेना ना, क्योंकि ये अभी ट्रेंड में बना हुआ है। अभी आईआईटी मेंस में भी पिछले दो तीन सालों में भी इस पे सवाल पटका है, नीट में दो बार तीन बार पटक चुका सवाल, अभी नए ट्रेंड में आया है। तो मैं पूरा सिखा दे रहा हूं, इससे बाहर नहीं जाएगा। आप क्या करना, यहाँ पे माइनस टू से लेकर ना प्लस टू तक की वैल्यू लिख देना, ठीक है, प्लस वन प्लस टू। अब सबको ना प्लस माइनस दोनों करो, सबको प्लस माइनस कर दो, तो ये आपको याद हो गया। और डीजेड स्क्वायर का याद रखना, डीजेड स्क्वायर के लिए एम की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। मतलब ये पूछा गया था कि क्या इसकी वैल्यू जीरो होती है, तो बिल्कुल डीजेड स्क्वायर के लिए जीरो होती है, बट बाकी के लिए कितनी होती है वो भी आपको पता चल गया। साथ ही साथ में अगर मेरे प्यारे बच्चों इसमें अगर आपसे नोड, नोडल प्लेन्स के बारे में सवाल पूछ दिया जाए कि किसके कितने नोडल प्लेन्स आते हैं, तो याद रखना कि इसमें दो नोडल प्लेन आएंगे, कौन कौन से, तो यहाँ देखो एक्स और वाई है, कौन नहीं है तो जेड नहीं है, तो इसको इसके नोडल प्लेन बन जाएंगे एक्स जेड वाई जेड। यहाँ देखिए वाई जेड है, कौन नहीं है, एक्स नहीं है, तो एक्स के साथ मिला मिला के बनाएंगे ये लोग, तो एक्स वाई आएगा और एक्स जेड आएगा। यहाँ देख लो जेड और एक्स है, वाई नहीं है, तो वाई नहीं है तो प्यारे बच्चे यहाँ फिर से कौन आएगा, एक्स वाई आएगा और वाई जेड आएगा। ये इनके तीन तीन नोडल प्लेन हो गए। ये X square minus Y square है, मतलब यहाँ X plus Y equal to zero और X minus Y equal to zero, दो नोडल प्लेन्स बनेंगे। और जो डीजेड स्क्वायर है इसके बारे में जान लेना, ये तो एक ही एक्सिस पे रह गया ना, प्लेन बनने के लिए कोई दो डिफरेंट एक्सिस तो कंपलसरी है, क्योंकि प्लेन एक टू डायमेंशनल ज्योमेट्री है, तो यहाँ पर कोई नोडल प्लेन नहीं आता। तो आपसे आगे भी सवाल पूछ सकता है कि डी ऑर्बिटल का ऐसा कौन सा ऑर्बिटल है जिसमें नोडल प्लेन नहीं पाए जाते, तो डीजेड स्क्वायर।
या आपसे आईआईटी में एडवांस में एक बार सवाल पूछा गया था कि किस डी ऑर्बिटल के लिए एक्स और वाई के बीच का जो एंगल है ना वो 45 डिग्री है। तो प्यारे बच्चों 45 डिग्री एंगल तो तब होगा जब एक्स इक्वल टू क्या हो जाए वाई, तभी तो आप ऐसा स्ट्रेट लाइन उठाएँगे 45 डिग्री का, तो वो तो यहाँ मिलेगा ना एक्स इक्वल टू वाई, मतलब d x square minus y square के लिए एक्स और वाई के बीच का प्लेन का बीच का एक्सिस के बीच का एंगल कितना आएगा, जीरो डिग्री। इसी में दो तीन बातें और सिखाता हूं, ध्यान से समझिएगा, पूरा पोस्टमार्टम कर रहे हैं। ये d x y d y z d z x जिनकी पावर में वन वन आया है, इनको याद रखिए टी टू जी बोलते हैं। कौन बोलते हैं? टी टू जी। और जिनकी पावर में टू टू आ रहा है ये याद रखना ई जी कहलाता है। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में हम इनको देखते हैं, ठीक। इसके अलावा और भी एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना, हालाँकि ये सब सारी चीजें आप लोग को समझ में आ गई, ठीक है। एक, एक इंपॉर्टेंट बात मैं ये बता रहा था, पहले आप इसको स्क्रीनशॉट लो बच्चों। होप सो आप लोग को पूरा मजा आ रहा होगा, क्योंकि हम सवाल का पूरा पोस्टमार्टम कर रहे हैं ना कि अब इससे रिलेटेड कुछ और पूछेगा ना तो हम बना सके। और नीट के पेपर का यही पैटर्न ही है, नीट अपने ही क्वेश्चंस को रिपीट करता है। अभी आपको आज के वीडियो में दिख जाएगा कि यही यही सवाल कई बार नीट रिपीट कर रहा है, बस कुछ ना कुछ उसमें तिगड़म कर रहा है, because this is an objective exam, subjective exam नहीं है कि आपसे पूछते रहेगा कि भैया बताइए कि बर्नौली थ्योरम क्या है या पास्कल्स लॉ या आप बाबू का प्रिंसिपल क्या है, ऐसा नहीं पूछेगा। यहाँ सवाल में थोड़ा ना कुछ ना कुछ तो ट्रेंड लाएगा। सेंट्रल लेवल का एग्जाम है, मिलियन से भी ज्यादा पार्टिसिपेशन है भाई, ठीक है। पर हाँ, पूछता वो अपने क्वेश्चन के ऑप्शन में सही है, देखना इस साल कोई एक पटक देगा, पटक देगा तो अब आपसे तो बनेगा। चलो बच्चों पी के लिए भी आ जाओ तो, तो पी के लिए आप सबको पता है पी में तीन होते हैं, कौन कौन से? पी एक्स, पी वाई और पी जेड। मेरे प्यारे बच्चों आप याद रखना हमेशा से ही हम लोग पी एक्स वाले को इसको माइनस वन ले लेते हैं। हम लोग जनरली क्या रहते हैं न्यूमेरिकल लेते समय ना इसको हम लोग माइनस वन लेते हैं, इसको जीरो लेते हैं और इसको क्या लेते हैं प्लस वन। बट ऐसा मत समझना ना कि पी एक्स की वैल्यू माइनस वन हो गई या पी वाई की वैल्यू प्लस वन हो गई, सॉरी जीरो हो गई और पी जेड की वैल्यू वन हो गई। आपको हमेशा याद रखना P X plus minus one, P Y भी प्लस माइनस वन और पी जेड की वैल्यू कितनी आती है जीरो। मतलब जेड हमेशा चाहे पी ऑर्बिटल का हो चाहे डी ऑर्बिटल का हो, कितना लेगा, जीरो लेगा, और ये दोनों के लिए वन वन रहेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने प्यारे बच्चों आपसे बोल दिया कि एन की वैल्यू थ्री है, एल की वैल्यू वन है और एम की वैल्यू हम लोग को दिया है वन, मुझसे बोल रहा है ये कौन सा ऑर्बिटल है, तो ये तो आप समझ गए थ्री, एल की वैल्यू वन होने से पी। अब ये पी एक्स है कि पी वाई है, तो मेरे प्यारे बच्चों वन दिया है ना, मतलब ये पी एक्स भी हो सकता है और ये पी वाई भी हो सकता है, क्योंकि वन दोनों के लिए आता है। ये मत समझना सर पी जेड होगा, अरे पी जेड नहीं होगा, एम की वैल्यू जब जीरो देना, एम की वैल्यू जब जीरो देगा तब आप लोग समझना कि अब ये थ्री पी जेड होगा, ठीक। तो ये ऐसा घुमा घुमा के सवाल पूछेगा, कॉन्सेप्चुअली आप लोग को क्लियर रखना है। तो मैंने पी के लिए भी बता दिया, मैंने आपको डी के लिए भी बता दिया। चलिए प्यारे बच्चों आगे आ जाते हैं हम लोग।
नीट 18 में आया हुआ क्वेश्चन था, एक एक ऑप्शन से हमने एक एक नया नया कॉन्सेप्ट निकाला ना। एंगुलर मोमेंटम मैंने पूरा घेर के पढ़ा दिया, इसको भी पूरा पढ़ाया, ये तो हुंड्स लॉ को इनवैलिड किया था, और इसके बारे में तो हमने काफी अच्छी खासी एनालिसिस कर ली, ठीक है। चलिए, और इनके शेप भी याद रखना ना, एस ऑर्बिटल कैसा होता है, स्फेरिकल होता है, गोलाकार, पी कैसा होता है, डंबल होता है, डी कैसा होता है, डबल डंबल होता है, मतलब द्वि डमरू आकार या डबल डमरू आकार भी बोलते हैं। और एफ का जो शेप है वो तो अभी फिलहाल के लिए क्रिटिकल है, डिटरमाइन नहीं किया जा पाया है। चलिए अगला सवाल आ चुका है नीट 2017 का। क्या बोल रहा है, which one is the wrong statement, कौन रॉन्ग स्टेटमेंट है? अच्छी बात है, चार पूछता है। ऐसा जो रॉन्ग स्टेटमेंट ओरिएंटेड क्वेश्चन पूछते हैं ना, ये सीखने के हिसाब से ना बड़ा जरूरी है, और एग्जाम में पूछ देता है ना तो अच्छे अच्छे लोग इसी में न पाते हैं, एबीसी अक्कड़ बक्कड़ खेलते हैं, ठीक है। पर हमको पूरा में पूरा स्कोर चाहिए और किया जाता है, कोई तो करता ही है, हम कहे नहीं, ठीक है। तो अनसर्टेनिटी इन प्रिंसिपल, भैया अनसर्टेनिटी इन प्रिंसिपल को ना इस बार एनर्जी के फॉर्म में दिया है। हमने पढ़ा है हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, उसमें हम पढ़ते हैं कि अनसर्टेनिटी इन पोजीशन और अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम दोनों को एक ही टाइम पे साइमल्टेनियसली डिटरमाइन करना इम्पॉसिबल है फॉर टाइनी पार्टिकल्स, ये हाइजेनबर्ग जी ने कहा था। तो उसी चीज को उन्होंने मैथमेटिकली ऐसा एक्सप्रेस कर दिया था। ओके, आपको इस फॉर्मूले में ना दिख के इस बार ये कैसा दिख रहा है, एनर्जी के फॉर्मूले में। तो चलो ना प्यारे बच्चों, इसको अरेंज करो ना, आप ध्यान से देखो तो ये जो है मेरा जो मोमेंटम होता है, आपने न्यूटन्स लॉ तो पढ़ा ही होगा, न्यूटन सेकेंड लॉ, कि जो फोर्स था वो एक्चुअल में क्या होता है, rate of change of linear momentum. मतलब लीनियर मोमेंटम क्या आया, तो ये आया फोर्स इनटू डेल्टा टी, ये डेल्टा टी यहाँ जाके मल्टीप्लाई कर गया। तो इस लीनियर मोमेंटम की जगह पे अब हम रखेंगे force into delta T always greater than equal to H upon four pi. Simple. अब प्यारे बच्चों आपको पता है कि फोर्स इनटू डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, भी एक्स क्या है, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट ही तो है, पोजीशन ही तो है, ठीक है। तो पोजीशन कैसे बताओगे, डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट में बताओगे। वो हमेशा क्या होता है, वर्क, वो क्या होता है, वर्क, और वर्क का यूनिट क्या है, जूल। ये जो वर्क होता है यही तो एनर्जी में स्टोर्ड होता है ना। तो भैया इस F into delta x को आप वर्क बोल लो या एनर्जी बोल लो, दोनों का यूनिट तो क्या है, जूल ही है। मतलब कि हम जो ये फॉर्मूला देखे रहते हैं, हम जो ये फॉर्मूला देखे रहते हैं अपने किताबों में, क्या वो इस फॉर्म में सही है क्या? तो बिल्कुल सही है, क्योंकि ये तो कुछ नया नहीं हुआ ना, वही फॉर्मूला ही तो अरेंज हो गया। समझ में आ रही बात है? तो आपसे पूछा गया तो विच वन is wrong, तो ये रॉन्ग नहीं है, मतलब ये हमारा आंसर नहीं होगा। और कैसे अरेंज किया गया वो आप लोग को अच्छे से समझ में आया। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं हम लोग, ऑप्शन नंबर बी को थोड़ा फोकस करते हैं। बोल रहा half filled and full filled orbitals have greater stability due to greater exchange energy, greater symmetricity and more balanced arrangement. मतलब अर्ध पूरित और पूर्ण पूरित वाले जो परमाणु कक्षक होते हैं वो अति स्थायी होते हैं।
सही बात है कि नहीं है? तो बिल्कुल सही बात है। क्यों ऐसा क्यों होता है? तो उसी का तो रीजन दिया है, क्योंकि जो भी हाफ फील्ड या फुल फील्ड एटॉमिक ऑर्बिटल होंगे ना, ठीक, तो उनके एटॉमिक ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे उनके एक्सचेंज होने की चांसेस बहुत ज्यादा रहेगी ना। ये इसके साथ भी हो सकता है, उसके साथ भी हो सकता है, ये इसके साथ भी हो सकता है, तो इसलिए उनका कहीं ना कहीं ग्रेटर एक्सचेंज या greater exchange energy, greater symmetry generate होता है, इसलिए वो हाईली स्टेबल होते हैं। और ये तो इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि सबको पता भी है। इसलिए नाइट्रोजन की स्टेबिलिटी ऑक्सीजन से ज्यादा आती है, उसकी आयोनाइजेशन एनर्जी भी ऑक्सीजन से ज्यादा आती है। ठीक है, चलिए कॉन्सेप्चुअल पॉइंट है, आप सब बोर्ड एग्जाम में तो पढ़ते ही थे, तो ये भी रॉन्ग नहीं है। तीसरा बोल रहा है the energy of two S orbital is less than energy of two P orbital in case of hydrogen like atom, in case of hydrogen like atom. प्यारे बच्चों टू एस की एनर्जी ना टू पी से तो हमेशा कम होती है। क्यों? क्योंकि इसके एन प्लस एल की वैल्यू निकालूँगा तो टू प्लस जीरो कितना आया टू, और इसकी एन प्लस एल की वैल्यू निकालूँगा, ये एल है, तो टू प्लस वन आया कितना थ्री। तो हमको पता है टू पी की एनर्जी टू एस से तो ज्यादा होती है, पर मेरे प्यारे बच्चों बात किसकी कर रहा है, हाइड्रोजन लाइक एटम की। तो हाइड्रोजन लाइक एटम में, हाइड्रोजन लाइक एटम में न्यूक्लियस के चारों ओर जो शेल रहेगा ना, उसमें खाली एक ही इलेक्ट्रॉन तो होता है, और उस अगर एक ही इलेक्ट्रॉन में है ना तो वो उसी शेल में, इसी शेल में आपका टू एस भी है और इसी में आपका, इसी ऑर्बिट में आपका टू पी भी है। तो जब वो सेम ऑर्बिट में सेम एक इलेक्ट्रॉन के लिए वेरी करता है ना, डिटरमाइन करना रहता है, तब टू एस की एनर्जी और टू पी की एनर्जी, ऐसे तो जनरली टू एस की टू पी से कम आनी चाहिए, बट यहाँ पर टू एस की एनर्जी टू पी की एनर्जी की क्या रहती है, नियरली इक्वल या ऑलमोस्ट इक्वल ही रहती है। तो this statement is wrong, that's why हमारे लिए सही है, क्योंकि हमको रॉन्ग स्टेटमेंट ही बताना था। तो हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए याद रखना टू एस और टू पी की एनर्जी नियरली सेम रहेगी, अदरवाइज टू एस की एनर्जी टू पी से कम रहती है, क्योंकि ये लोग एक ही ऑर्बिट के आगे। ठीक, अच्छा फोर्थ बोल रहा है de Broglie wavelength is given by lambda is equals to h upon m v. तो भैया ये तो डी ब्रॉगली का रियल इक्वेशन ही है, बिल्कुल सही है ये। मतलब हमारा आंसर क्या निकला था, answer number C. Hope so आप सबको ये क्लियर हुआ होगा। और कैसा लग रहा है वीडियो, थोड़ा सा मैं मानता हूँ कि ये, आ, स्कैन करके किया गया है तो थोड़ा सा चलता है। अच्छा एक और चीज, आप बच्चों जब आप लोग प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन बनाते हो ना तो कई बुक्स में ना पूरे पूरे क्वेश्चन नहीं रहते हैं, ये एक दिक्कत है। और जो कहीं दूर दराज के बच्चे होंगे ना गाँव के, तो उनको तो मिल भी नहीं पाता ऑथेंटिक और एकदम अपडेटेड बुक। कई कई साल पुराना बुक लेके बेचारे पढ़ते रहते हैं, रियल पैटर्न को नहीं छू पाते हैं कि अब ट्रेंड कितना चेंज हुआ। अब ऐसा ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपको चार चार ऑप्शन के बारे में चार चार कॉन्सेप्ट पता रहना चाहिए। ठीक है, पहले तो खाली क्वांटम नंबर पूछ देता था, ATOMIC STRUCTURE चैप्टर में सबसे ज्यादा टॉपिक क्वांटम नंबर पूछा गया है।
तो ऐसे में मैं प्रयास ये कर रहा हूँ कि आपका पूरा चैप्टर भी रिवाइज हो, एकदम लेटेस्ट क्वेश्चन भी मिले। बस इसी चैप्टर में आपको 2020 का क्वेश्चन नहीं मिला है, बाकी रेस्ट जितने भी चैप्टर मैं आपसे कराऊंगा सब में 2020 के क्वेश्चन भी इंक्लूड रहेंगे, ठीक है। ये मेरा प्रॉमिस रहेगा। पर मैं चाहता हूं यार कि इसको अपने दूसरे दोस्तों तक शेयर करो, पहुंचाओ उन तक, क्योंकि थोड़ा सा जल्दी में बनाने के चक्कर में मैं इसको ऐसा पीपीटी फॉर्मेट में अरेंज नहीं कर पाया। समझ सकते हो, मैटर करता है पढ़ाई, और पढ़ाई होता है अभाव में। जब पढ़ाई होता है ना, जब कमी और गरीबी में पढ़ाई होती है ना, वो फिर इतिहास बनाती है। करना है भाई मिलके, ठीक है। आप बोलोगे डिजिटल बोर्ड है सर, अरे भाई हमारा नहीं है, ये सब व्यवस्था पे बस चल रहा है। एक नेक सोच थी तो भगवान भी नेक सोच रखने से ना मदद करते हैं, वही वाला हाल चल रहा है बस। और आप ही लोग की दुआ है कि बस यहाँ पर बस बना पा रहे हैं। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, पर मैं इतना अपनी तरफ से कर रहा हूँ लोगों को कन्विंस करके भी, तो थोड़ा आपका सपोर्ट तो मुझे चाहिए, ठीक है। सब्सक्राइब करो भाई, दूसरे दोस्तों को भी बताओ। और how many electrons can fit in the orbital for which n equal to three and l equal to one. बोल रहा है कि अगर n का मान तीन है, l का मान एक है, तो कितने इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिटल में फिट हो सकते हैं। तो भैया n की वैल्यू थ्री और l की वैल्यू वन बोलते ही आप समझ गए कि ये बात कर रहा है किस पे, थ्री पी पर। और थ्री पी में कितने ऑर्बिटल्स होते हैं, तो भैया तीन होते हैं। कौन कौन से, एक होता है पी एक्स वा, एक पी वाई वा और एक कौन सा पी जेड वा, ठीक। अब इनकी वैल्यू क्या होती है वो तो मैंने आपको बता रखा है, P X P Y plus minus one और पी जेड कितना लेना, जीरो, ठीक। अब सब में कितने कितने इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं तो ये तो सबको पता है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं और इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन। तो आपसे पूछे n equal to three और एल इक्वल टू वन में कितने इलेक्ट्रॉन पॉसिबल है, तो मेरे प्यारे बच्चों आपको साफ साफ दिख रहा है कितने इलेक्ट्रॉन पॉसिबल है, टू फोर सिक्स। कितने पॉसिबल है, सिक्स। मगर मार मत देना सिक्स, कहे से कि आपसे ऑर्बिटल्स नहीं पूछा है, आपसे ऑर्बिटल पूछा है। वो एक ऑर्बिटल पे डिमांड, यही तो ऑब्जेक्टिव है, आपके दिमाग से खेलेगा। अब हम मार दिए भाई सिक्स तो दिख रहा है सर, मारो ब्लूम, हो गया नेगेटिव। जहां चार आने चाहिए थे वहां पांच जा रहे हैं, चार तो क्वेश्चन के एक अपने। यही तो लालच में बचना है, दिमाग को थोड़ा स्थिर रखना है। दो सेकेंड, दो तीन सेकेंड अपने दिमाग को ठंडा रखोगे ना तो ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स आप लोग एक्स्ट्रा स्कोर करोगे एंट्रेंस हॉल में, ठीक है। भैया एक ऑर्बिटल की बात की है, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन, टू, अपोजिट स्पिन के। आईआईटी में आया हुआ क्वेश्चन है ये, ऐसा ही पूछ चुका है आईआईटी दो बार और उसी को नीट 2016 में उठा के पटक दिया। तो इसीलिए तो बोल रहा हूं ना कि सारी जो क्वेश्चंस करा रहा हूं ना काम आएगा, ठीक है।
चलिए अगले सवाल पे आते हैं मेरे प्यारे बच्चों। 16 का हो गया ये, ये भी देखिए फेज टू में हुआ था। क्या पूछ रहे हैं, which of the following pairs of d orbital will have electron density along the axis. Along the axis and between the axis के बीच में याद रखना कि ये जो डी एक्स वाई होता है, डी वाई जेड होता है और डी जेड एक्स होता है, मैंने आप सबको बताया कि ये लोग टी टू जी फैमिली हैं। ये लोग क्या हैं, टी टू जी फैमिली के हैं। और ये लोग ना, इनका जो इलेक्ट्रॉन का डेंसिटी होता है ना, वो बिटवीन the axis होता है। वो कहाँ होता है, एक्सिस के बीच में। पर वहीं D x square Y square हो जाए या डी जेड स्क्वायर हो जाए तो ये लोग ई जी फैमिली के हैं और ये लोग अलोंग the axis इनकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रहती है। तो आपसे पूछा गया है, ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट याद रख लेना कि किसके डी ऑर्बिटल में किसकी electron density along the axis है, तो वो हो गया D Z square, X square और वाई स्क्वायर में, मतलब ई जी फैमिली वाले। सिंपल। चलिए इसको भी नोट कर लीजिएगा। हालाँकि ये चीज मैं वहाँ समझाना ही चाहता था, इसलिए मैं बोला ना कि एक और कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, पर मैं बोला कि सामने क्वेश्चन है तो चलो वहीं देख लेंगे। ये आगे मेरे प्यारे बच्चों एटॉमिक नंबर 22 दिया हुआ है और आपसे क्या पूछ रहा है, which is the correct order of increasing energy of the listed orbital in the atom of titanium. Titanium को याद रखना, टाइटेनियम को हम लोग कंट्री मेटल के नाम से जानते हैं, राष्ट्र धातु। क्यों? क्योंकि टाइटेनियम से ना जो फाइटर प्लेन्स हैं, जो सबमरीन्स हैं, जो एयरक्राफ्ट सैटेलाइट्स हैं, इन सब की बॉडी बनाई जाती है, तो बड़ा हेल्पफुल है। बड़े-बड़े मिसाइल उसाइल इसमें प्रोडक्शन में ये यूज होता है, इसलिए कंट्री मेटल बोलते हैं। तो भैया टाइटेनियम का आप सबको पता है एटॉमिक नंबर 22 है, ठीक। तो ये इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसे होगा, ए आर, फिर क्या आता है four S two three D two, और ए आर का मतलब ही क्या हो गया, one S two two S two two P six, three S two three P six, मतलब यहाँ नियॉन लिख दिया, ठीक है, दस बारह अठारह, फिर four S two three D two, D orbital में आखिरी इलेक्ट्रॉन जाते हैं, इसलिए तो इसको ट्रांजिशन मेटल या डी ब्लॉक का मेंबर बोलते हैं, कंट्री मेटल कहलाता है ये। इससे रिलेटेड पॉइंट आपसे पूछा गया था कौन सा सही था, क्या फोर एस पहले आएगा? नहीं, यही सीक्वेंस फॉलो करो ना, ये सीक्वेंस कहीं है क्या, three S three P three D, नहीं ये भी नहीं है, three S three P four S three D बिल्कुल है। तो ये सीक्वेंस हमारा मैच कर गया, कहानी हो गई खत्म। सिंपल सा क्वेश्चन 2015 में पूछा हुआ, आसान सा सवाल। चलिए प्यारे बच्चों आगे आ जाते हैं, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही करा दिया था। आपसे बोल रहे हैं angular momentum of electron in d orbital बोल दिया, ऑर्बिटल बोला है, ऑर्बिट नहीं बोला है। ऑर्बिट के लिए मैंने आपको पढ़ाया था ना, ऑर्बिट के लिए अगर आप लोग को एंगुलर मोमेंटम लाना है, ठीक है, अगर एंगुलर मोमेंटम लाना है तो इसके दो फॉर्मूले, ठीक, इसके दो फॉर्मूले। भैया ऑर्बिट की अगर बात करें तो आप क्या लगाएंगे, N H upon two pi, और अगर ऑर्बिटल की बात करें तो इसमें आप लगाएंगे एच अपॉन टू पाई, बस एन की जगह पे आप लोग एजीमुथल क्वांटम नंबर रूट में L into L plus one use करते हैं। और अभी डी ऑर्बिटल, ये देखो, ये जो एच बाई टू पाई होता है ना, ये जो एच बाई टू पाई होता है, इस सवाल में इसी को हम लोग ऐसा सिंबल से बस रिप्रेजेंट कर दिए हैं, ये सिंबल से, तो उसको कंफ्यूज मत होना सर यहाँ पर बाई टू पाई नहीं दिख रहा है, ये इसका मीनिंग ले लिया है बस वो। तो आपने अभी अभी तो डी ऑर्बिटल के लिए सॉल्व किया था ना, डी ऑर्बिटल के लिए एल की वैल्यू कितनी आई थी, इसके लिए एल की वैल्यू आई थी टू, तो इस फॉर्मूले में आप पुट कीजिए क्योंकि ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम पूछा है, तो दिस इज एच रूट में कितना आएगा two into two plus one, कितना आया रूट सिक्स एच, है क्या? बिल्कुल है, पहले ही अभी हम लोग सॉल्व किए, और मैं बोला भी था नीट में आया है, जेई में भी आया हुआ है ये, ठीक है। तो ऐसे सवाल तो अब मुझे लगता है आप लोग आराम से बना पाए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं बच्चों, चलो अगला सवाल देख लो। चलो कमेंट में मुझे इसका आंसर दे दो पहले। चलो अब हम लोग ट्राई कर लेते हैं। What is the maximum number of orbitals that can be identified with the following quantum number, मतलब निम्न क्वांटम संख्याओं के आधार पर अधिकतम कक्षकों की संख्या बताइए। तो भैया n इक्वल टू कितना दिया है, n इक्वल टू आप लोग को दिया हुआ है थ्री, n इक्वल टू दिया है थ्री, l इक्वल टू दिया है वन और m इक्वल टू दिया है जीरो। तो मेरे प्यारे बच्चों आप समझ गए कि ये क्या है, ये है थ्री पी। थ्री पी में कौन सा, तो आप ये तो जानते हैं कि थ्री पी में ये पी एक्स होता है, ये पी वाई होता है और ये पी जेड होता है। बात P X P Y P Z की नहीं है, बात ये है, बात ये है कि ये माइनस वन होता है, ये जीरो होता है और ये प्लस वन होता है। आपसे मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं पूछा गया, आपसे मैक्सिमम नंबर ऑफ ऑर्बिटल पूछा गया, कक्षकों की संख्या। तो m इक्वल टू जीरो के लिए इस क्वांटम नंबर को यूज करता हुआ केवल एक ही तो ऑर्बिटल दिख रहा है आपको। कौन सा ऑर्बिटल है ये, तो आप समझ गए थ्री पी जेड है, वाई मत बोल देना, अभी तो सिखाया था। पी वाई के लिए plus minus one, P X के लिए भी, थ्री पी एक्स के लिए भी प्लस माइनस वन। अगर एम की वैल्यू जीरो दी हुई है तो वो किसके लिए है, थ्री पी जेड। तो एक ही ऑर्बिटल है और उस ऑर्बिटल का नाम क्या है, थ्री पी जेड। आपसे पूछा गया था ऑर्बिटल कितने पॉसिबल है, तो खाली एक पॉसिबल है। कॉन्सेप्चुअली क्लियरेंस हो रहा है ना भाई, ठीक है, घुमाएगा आपको, नाम पूछ देता तो नाम ये है, ठीक है, और नंबर पूछा है तो नंबर एक ही है। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं।
नेक्स्ट एक न्यूमेरिकली क्वेश्चन हमारे बीच में आ चुका है। क्या पूछ रहे हैं? Calculate the energy in joule corresponding of light of wavelength 45 nanometre. मेरे प्यारे बच्चों, आपसे तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ की वैल्यू दिया हुआ है कितना? 45 नैनोमीटर। हाँ जी, और आगे बोलता है प्लैंक कांस्टेंट एच की वैल्यू आप लोग को दी हुई है 6.63 इंटू टेन की power minus thirty four joule second. आगे आपको सी की वैल्यू लाइट की स्पीड भी दी हुई है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। क्या पूछ रहा है? Calculate the energy, calculate the energy, ये आपसे डिमांड किया गया है। ऊर्जा का मान बताना है, तीन तीन डाटा दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। आप सबको पता है कि जो अर्थ को जो एनर्जी मिलती है ना, वो सन से ना एक पैकेट्स के फॉर्म में मिलती है, और उसी पैकेट्स ऑफ एनर्जी को हम लोग क्या नाम देते हैं? फोटोन या क्वांटा का नाम देते हैं। तो भैया ये जो एनर्जी आती है ना, वो एक्चुअल में उसके फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, और जब ये प्रोपोर्शनैलिटी सिंबल हटता है ना, तब यहाँ पे एक कांस्टेंट आ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्लैंक्स कांस्टेंट। और एक बात तो हम सब लोग जानते हैं कि जो फ्रीक्वेंसी है वो होती है सी बाई लैम्डा, ये फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है। तो यहाँ से हमारा एक नया फॉर्मूला बन जाता था energy E equal to H, mu की जगह पे हमने क्या लिखना है? सी बाई लैम्डा। तो अब आप डायरेक्टली इस फॉर्मूले को यूज कर लो, इस फॉर्मूले को अब आप डायरेक्टली यूज करो, आपको फाइनली आंसर मिलने वाला है। ई इक्वल टू क्या लिखा मैं? H C by lambda. Formula लगा दीजिए, एच की वैल्यू दी हुई है 6.63 इंटू टेन की power minus thirty four into three into ten की पावर एट डिवाइडेड बाई वेवलेंथ कितना दिया था? 45 नैनोमीटर का मतलब 10 की पावर माइनस नाइन। सिंपल। तो देखिए ये कैंसिल होने वाला है, ये थ्री से, ये थ्री से ये कैंसिल हो गया 15 में, और ये 15 से इसको कैंसिल करो तो 15 फोर जा 60, फिर 15 फोर जा 60, फिर ये 30 हो गया, 15 टू जा 30। अब 10 की पावर को बैलेंस कर लो तो, तो this is 0.442 into ten की पावर, प्यारे बच्चों जब मैं बैलेंस करूंगा ना तो ये 10 की पावर माइनस थर्टी फोर है और ये माइनस नाइन ऊपर जाके प्लस एट के साथ क्या हो जाएगा 17, तो हमें मिलेगा 10 की पावर माइनस सेवनटीन। इसी को अच्छे से लिखना चाहूंगा तो मैं इसको four point four two into ten की पावर माइनस एटीन जूल लिख सकता हूं। तो क्या ऐसा ऑप्शन है हमारे पास? बिल्कुल ऑप्शन है। नीट 2014 का पूछा हुआ क्वेश्चन, न्यूमेरिकली क्वेश्चन भी जो आते हैं ना वो भी डायरेक्ट फॉर्मूला ओरिएंटेड ही आते हैं। नीट आपसे एकदम टफ टाइप का टू लेयर थ्री लेयर का क्वेश्चन नहीं डिमांड करता, सिंपल क्वेश्चन डिमांड करता है। प्रैक्टिस रखना है और बोर मॉडल से related as well as de Broglie model से रिलेटेड या ये जो हमारा वेवलेंथ से रिलेटेड प्लैंक कांस्टेंट वाली जो थ्योरी है डी ब्रॉगली की, उससे रिलेटेड क्वेश्चन को प्यारे बच्चों आपको प्रैक्टिस करना है। इस साल उस पर सवाल पूछे जाने के पूरे कयास हैं। चलो अब आगे आ जाते हैं। ये आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम इसको बाय बोलते हैं, बाय बाय।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। ये देखो दो सवाल एक साथ आ गया इस बार, ये दो दो सवाल है, पहला ये सवाल है और ये भी एक सवाल है, एक साथ दोनों डील कर लेंगे। बोल रहा है बी प्लस टू, भैया बेरिलियम, एटॉमिक नंबर बेरिलियम का कितना है? फोर है। कितना है? फोर है। इसके जेड की वैल्यू फोर होती है। प्लस टू मतलब दो इलेक्ट्रॉन रिमूव किया। याद रखना कभी भी जब आयंस बनते हैं, चाहे केटायन बने चाहे एनायन, मतलब धनायन बने या ऋणायन, हमेशा केवल एक चीज बदलती है, ओनली नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। केवल इलेक्ट्रॉनों की संख्या परिवर्तित होगी। Number of proton, number of neutron, atomic number, atomic mass, कुछ भी चेंज नहीं होगा ना। मतलब अगर मैं पूछूं कि अब बेरिलियम से बेरिलियम प्लस टू आयन मैंने बना दिया, अब हम जानना चाहते हैं कि इसका एटॉमिक मास कितना आएगा, तो आप सॉरी एटॉमिक नंबर कितना आएगा, तो आप ना टू मत बोल देना, क्योंकि टू किसका नाम है? हीलियम का नाम है। इसको हीलियम पुकारते हो क्या? इसको अभी भी आप लोग बेरिलियम आयन ही पुकार रहे हो ना, तो इसलिए इसका एटॉमिक नंबर अभी भी कितना रहेगा? एटॉमिक नंबर तो इसका अबहू फोर ही रहेगा। बट प्लस टू करने के कारण बोल रहा है इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएँगे। पहले इलेक्ट्रॉन इसमें फोर थे, क्योंकि जो एटॉमिक नंबर होता है वही नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है और वही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो पहले तो इलेक्ट्रॉन फोर थे, बट बी प्लस टू में कितने इलेक्ट्रॉन है? तो टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। आपसे पूछ रहा है वो किसकी आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, तो बी एच प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन है? जीरो। एल आई प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन है? थ्री होता है एटॉमिक नंबर, बट एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, इसलिए हो गया टू इलेक्ट्रॉन। मतलब यही हमारा हो गया सही आंसर। आगे चेक करना चाहो तो एन ए प्लस में ten electron, M G plus two में भी टेन इलेक्ट्रॉन। तो 2014 नीट में पूछा हुआ क्वेश्चन, मेरे ख्याल से पेपर का सबसे आसान क्वेश्चन रहा होगा ये। आइसो इलेक्ट्रॉनिक वैसे नीट पूछता भी है, ठीक है। ये क्वेश्चन फिर से क्या बोल रहा है, what is the maximum number of electrons. प्यारे बच्चे इस बार इलेक्ट्रॉन पूछा है, ऑर्बिटल नहीं पूछा। पिछले सब देखो मैंने बोला ना, नीट अपने ही सवाल को रिपीट करेगा, कॉन्सेप्ट वही रखेगा, घुमाएगा बस डाटा में। ऐसा ही क्वेश्चन अभी हमने डील किया था, उसमें नंबर ऑफ ऑर्बिटल पूछा था, इस बार इलेक्ट्रॉन पूछा है। कोई दिक्कत नहीं है, एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, तो अगर आपको नंबर ऑफ ऑर्बिटल पता चलता है पिछले कॉन्सेप्ट से, तो उसका डबल मार देना, इलेक्ट्रॉन पता चल जाएगा। देखो एन इक्वल टू क्या दिया है, थ्री, एल इक्वल टू क्या दिया है, वन, और एम इक्वल टू क्या दिया है, माइनस वन। तो जब मैं इसको रखूँगा तो ये हो गया थ्री पी। थ्री पी में मेरे प्यारे बच्चों आप सबको पता है तीन ऑर्बिटल्स होते हैं जिनका नंबर माइनस वन, जीरो और प्लस वन करके लेते हैं। अब आप बोलोगे sir P X P Y P Z दोनों कॉन्सेप्ट को एक साथ मत लेना ना, minus one zero plus one सही है, इसको P X P Y P Z नाम देते हैं वो भी सही है, पर पी एक्स की value minus one, P Y की वैल्यू जीरो, एक साथ दोनों कॉन्सेप्ट सही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आप करेले की सब्जी खाते हैं अच्छी बात है, आप पपीते की खाते हैं अच्छी बात है, आप दोनों खाइए ना, आप कुछ खाने लायक नहीं रहेंगे।
पॉइजन हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग पॉइजन। तो वही बात यहाँ पर है, इसको पॉइजन मत करना, दोनों कॉन्सेप्ट को एक साथ मिलाना मत। हमसे क्या डिमांड किया है, m equal to minus one में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं? तो भैया ये एक ऑर्बिटल है और सबको पता है एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स भरे जा सकते हैं, बात खत्म, ठीक है, हो गया कहानी खत्म। तो इस तरीके के तो क्वेश्चन आते हैं, आराम से डील होने चाहिए भाई। पूरा का पूरा चैप्टर गो थ्रू हो रहा है। देखो दमदार क्वेश्चन आ गया एक ठोक, बोर रेडियस और बोर एनर्जी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं भाई। इस साल पूरी कयास है ना, पूरा चांस है उन लोगों का। बोल रहा है एनर्जी बेस्ड इक्वेशन दे दिया, याद रखना जो एनर्जी का एक्चुअल इक्वेशन आता है ना, वो आता है minus thirteen point six Z square upon N square. ये किसमें आता है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। किसमें आता है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। और आपको पता है वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट को हम कुछ नहीं लेते हैं, इलेक्ट्रॉन का चार्ज जो होता है ना बच्चों, क्या होता है? 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। इसी को हम लोग जूल में कन्वर्ट कर देते हैं। तो one electron volt is this joule. तो अगर इसको जूल में कन्वर्ट करूँगा ना, इस नंबर को लाके यहाँ मल्टीप्लाई करूँगा तो minus two point one seven eight into ten की पावर माइनस एटीन जूल आएगा और बगल में Z square upon N square होगा। आया समझ में? तो इस बार आपको डाटा इस फॉर्म में दिया है, कई बार वो जूल में देगा, कई बार इलेक्ट्रॉन वोल्ट में देगा, आपको दोनों ही फॉर्म के लिए रेडी रहना है। ये फॉर्मूले याद रखते हैं। बोल रहा है are conclusions are written, sorry certain conclusions are written which of them are not correct. ये तो नीट वाला ना not correct पूछ पूछ के ना हैरान कर दिया है भाई, कौन सही नहीं है बोलता है। पहला बोल रहा है, पढ़ लेते हैं भाई, इक्वेशन कैन बी यूज्ड। अच्छा पहले एक बात, एनर्जी आ गया ना, थोड़ा सा एनर्जी आ गया ना, तो मैं थोड़ा सा ना पोस्टमार्टम कर ही दूं इसका। थोड़ा सा याद रखो मेरे प्यारे बच्चों कि आप सबको पता है, थोड़ा सा हम ले लेते हैं, थोड़ा पढ़ाई कर लेते हैं। ये फर्स्ट शेल है, सेकंड शेल है, ये थर्ड शेल है, ये फोर्थ शेल है। कितना अच्छा गोला बन रहा है भाई, इतना तो हमारा बोर्ड पे नहीं बनता था। ये न्यूक्लियस है पॉजिटिवली चार्ज्ड, ये मेरा क्या है, first shell n equal to one, ये एन इक्वल टू टू है, ये एन इक्वल टू थ्री है, और ये एन इक्वल टू क्या है, फोर है। मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ध्यान देंगे। अरे पूरा ही हाइड हो गया, कॉन्सेप्ट ही गायब हो गया भाई। चलिए देखिएगा, मैं ये कहना चाह रहा था कि हर शेल की ना अपनी अपनी एनर्जी लेवल होती है, आपको वो याद रखना है। अगर मैं हाइड्रोजन जैसे एटम के लिए लूँ, मतलब Z की वैल्यू वन लूँ, ठीक है, Z की वैल्यू वन ले जाऊँ फॉर हाइड्रोजन, ये याद रखना, इस पे सवाल पूछ सकता है, इसलिए मैं बिल्कुल करा दे रहा हूँ ना। अगर मैं n की वैल्यू वन लिया, मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूँ, फर्स्ट ऑर्बिट की या फर्स्ट शेल की बात कर रहा हूँ, तो उस समय जो एनर्जी लेवल आता है प्यारे बच्चों, वो आता है minus thirteen point six electron volt.
ठीक। जब मैं n equal to to लूंगा, n equal to to का मतलब क्या होता है, सेकंड शेल, सेकंड शेल बोलते हैं, या इसी को फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट भी बोलते हैं। तो नीट इस चीज पे भी सवाल पूछ चुका है ना कि फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की एनर्जी कितनी आएगी। तो याद रखिएगा, आप रखिए ना एनर्जी के इक्वेशन में, इसको E2 नाम दिया, this is minus thirteen point six into Z square की जगह पे वन स्क्वायर, क्योंकि जेड तो वन मान लिए हो, डिवाइडेड बाई टू स्क्वायर। जब आप सॉल्व करेंगे तो ये minus three point four electron volt के आसपास आता है। जब मैं एन की वैल्यू, जब मैं एन की वैल्यू थ्री लूंगा, मेरे प्यारे बच्चों याद रखना, एन की वैल्यू जब आपने थ्री लिया ना, तब इसको आप क्या नाम देंगे, या तो आप इसको थर्ड शेल बोलेंगे या इसी को हम लोग सेकेंड एक्साइटेड स्टेट का नाम देंगे, द्वितीय उत्तेजित अवस्था। तो जब मैं यहां के लिए E3 की वैल्यू जब लाने जाऊंगा तो ये आ जाएगी minus thirteen point six into one square, क्यों, क्योंकि जेड वन लिए हाइड्रोजन के लिए काम चल रहा है ना, divided by three square. Finally जब आप सॉल्व करेंगे तो minus one point five electron volt आएगा। ऐसे ही बच्चों जब आप एन की वैल्यू फोर लेंगे ना, तो फोर्थ ऑर्बिट की जो एनर्जी लेवल आती है वो minus zero point eight five electron volt आती है। तो आपसे नीट इस पे भी सवाल कर सकता है कि किस ऑर्बिट में, जैसे आपसे पूछ देगा कि फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की एनर्जी लेवल बताइए, तो भैया फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की एनर्जी लेवल कितनी है, minus three point four electron volt. Second excited state की एनर्जी लेवल बताइए, ऑप्शन में minus one point five electron volt रहेगा, आपको डील करना रहेगा। सेकंड एक्साइटेड मतलब थर्ड ऑर्बिटल, एक बढ़ा के लेना, ठीक है, third orbit not orbital. IIT एक बार ऐसा सवाल पूछ दिया था कि फर्स्ट ऑर्बिट से सेकंड ऑर्बिट में जब इलेक्ट्रॉन जंप करता है, एनर्जी पाके कूदता है ना, तो इलेक्ट्रॉन जब जंप करता है तो एनर्जी का गैप कितना आता है। तो भैया सीधी सी बात है, ये माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स है और ये माइनस थ्री पॉइंट फोर है, एनर्जी का गैप कितने का आया, टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन volt का आया। तो अगर आपसे गैप भी पूछ दे तो भी आप आराम से डील कर लेंगे। सेकंड से थर्ड में अगर कूदेगा तो कितने का गैप आएगा, तो आप साफ साफ समझ पा रहे हैं वन पॉइंट नाइन इलेक्ट्रॉन volt का गैप आएगा। थर्ड से फोर्थ में कूदेगा, गैप पूछेगा, आप बता पाएंगे। तो ये दो वैरायटी के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसको नोट जरूर कर लेना, क्योंकि मैंने अभी भी बोला Bohr radius Bohr energy important for this year. Okay, तो चलिए आप इसको नोट जरूर कीजिएगा। अब हम हटा रहे हैं इसको। तो मैंने एनर्जी रिलेटेड पूरी बात बता दी। क्या बोल रहा है, equation can be used for the calculation of change in energy, बिल्कुल सही था। आपसे बोला गया था कि क्या ये इक्वेशन एनर्जी के लिए यूज किया जा सकता है, तो बिल्कुल यूज किया जा सकता है, क्योंकि ये डाटा जूल में दिया है, हमको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लेने की आदत थी, बट जूल में कन्वर्ट किया तो यही डाटा आया ना, तो बिल्कुल लिया जा सकता है, मतलब ये सही है। और हमको बताना क्या है, not correct, मतलब हमारे लिए गलत है, है सही बट not correct के हिसाब से क्या है, गलत है। फिर बोल रहा है if n equal to one, n equal to one मतलब न्यूक्लियस के बाद पहला शेल, यहीं पर हो खड़े आप।
The electron has a more negative energy than it does n equal to 3 and does for n equal to 6, which means that the electron is more loosely bound in smallest allowed orbit. क्या कह रहा है कि n equal to one में ना जो ऊर्जा स्तर है वो n equal to छः से कम है, एज वेल एज जो इलेक्ट्रॉन है ना वो लूजली मतलब बहुत ढीला आकर्षित है। तो ऐसा सही है क्या? तो आप प्यारे बच्चों आप साफ साफ समझ पा रहे हो कि जो इलेक्ट्रॉन नाभिक के जितना पास होता है, न्यूक्लियस के जितना पास होता है ना, उसकी एनर्जी लेवल उतनी ज़्यादा होती है, उतना अट्रैक्ट, उतना स्ट्रांगली फोर्स से वो अट्रैक्ट रहता है। एनर्जी लेवल नहीं, उतने स्ट्रांगली फोर्स से वो अट्रैक्ट रहता है। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियस में क्या है, पॉजिटिव चार्ज, और इलेक्ट्रॉन पे क्या है, नेगेटिव चार्ज। तो भैया ये जितना पास रहेगा उसका अट्रैक्शन फोर्स भी उतना स्ट्रांग रहेगा। ये क्या बोल रहा है, लूजली बाउंड, तो बिल्कुल गलत है, मतलब हमारे लिए सही है। बात समझ में आया? आपसे पूछा गया था not correct, this is not correct. बोलता है पास का ऑर्बिट का इलेक्ट्रॉन लूजली बाउंड रहेगा, नहीं होगा भाई, स्ट्रांगली बाउंड रहेगा। इसलिए तो बाहर वाले ऑर्बिट वाले इलेक्ट्रॉन पहले रिमूव होते हैं, क्योंकि ढीले से अट्रैक्ट रहते हैं, इजीली बाहर चले जाते हैं, थोड़ा भी एनर्जी मिलता है तो। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, 2013 में आया हुआ नीट का क्वेश्चन था ये। 2013 में आया हुआ नीट में एक और क्वेश्चन, मैंने बोला ना 2013 14 इधर के सालों में ना तीन तीन सवाल, चार चार सवाल आते थे। हालाँकि अभी के ट्रेंड में एक या दो क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर से, थोड़ा सा पैटर्न चेंज हुआ है, यही तो बात आपको समझनी है। तो बोल रहा value of Planck constant is this and speed of light is that, which value is closest to the wavelength in nanometre. Wavelength किसमें लाना है भैया, नैनोमीटर। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, डाटा उठा लेते हैं। एच की वैल्यू दी हुई है 6.63 इंटू टेन की power minus thirty four joule second. Okay, आपको स्पीड दी हुई है, क्या दी हुई है, थ्री इंटू टेन की पावर सेवनटीन नैनोमीटर पर सेकेंड। प्यारे बच्चे इसी को मैं चाहूँ ना तो थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड भी लिख सकता हूँ। क्यों? क्योंकि वन नैनोमीटर का मतलब ही क्या होता है, सॉरी ये नैनोमीटर है, वन नैनोमीटर का मतलब ही क्या होता है, टेन की पावर माइनस नाइन मीटर। तो यहाँ बगल में आप लोग टेन की पावर माइनस नाइन लिखते ना तो टेन की पावर एट ही बचता। सेवनटीन इंटू टेन की पावर माइनस नाइन क्या देता, टेन की पावर एट देता। आपसे पूछ रहा है वेवलेंथ, भैया लैम्डा is equals to आप सबने पढ़ा है, क्या पढ़ा है? अच्छा आगे एक और चीज दी हुई है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है बच्चों, कितनी दी हुई है, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फिफ्टीन हर्ट्ज, या पर सेकेंड बोल लो या हर्ट्ज बोल लो, एक ही बात है। लैम्डा डिमांड किया है, कोई टेंशन नहीं है, सबको पता है लैम्डा कैसे लाना है। तो आप सबने ये इक्वेशन तो पढ़ा ही है कि लैम्डा म्यू इज इक्वल्स टू आप सबने पढ़ा है, म्यू इज इक्वल्स टू क्या पढ़ा था, सी बाई लैम्डा, याद आ रहा है? म्यू इज इक्वल्स टू क्या पढ़े हो भाई, सी बाई लैम्डा। तो यहीं से आप लोग मुझे बता दो ना, लैम्डा को मैं सी या वी बोल लो, हालांकि ये तो लाइट की स्पीड आ गई, डिवाइडेड बाई म्यू भी तो लिख सकता था, ठीक है। तो जब ऐसा कर सकता था तो अब मैं डाटा रखूंगा, सी की जगह पे कितना रखूंगा, सीधे आप लोग ना नैनोमीटर ही लेके चलो, सीधे डाटा यूज करो। तो this is three into ten की पावर सेवनटीन, आंसर ऑटोमेटिकली नैनोमीटर में आएगा ही आएगा। और डिवाइडेड बाय म्यू, म्यू कितना है, म्यू है, अच्छा ये सॉरी मैंने माइनस फिफ्टीन लिख दिया है, वो प्लस फिफ्टीन है। और ये दिया है प्यारे बच्चों सिक्स इंटू टेन की power fifteen, when we solve it three by six हो गया वन बाई टू, और ऊपर आया टेन की पावर टू, मतलब हंड्रेड अपॉन टू, मतलब कितना फिफ्टी। है क्या कोई ऑप्शन? बिल्कुल है। एच की वैल्यू बस आपको कंफ्यूज करने दिया था ताकि आप एच सी बाई लैम्डा सोच के ना खुद को कंफ्यूज करके सवाल में फंसाए रखो। सिंपली आपको ये फॉर्मूला यूज करना था, आराम से आंसर आया, ठीक है। तो न्यूमेरिकल इजी पूछता है, वन फॉर्मूला ओरिएंटेड न्यूमेरिकल पूछता है। चलो आगे आ जाओ, इसको स्क्रीनशॉट ले लो तो पहले। नेक्स्ट आ रहे हैं, ये भी थर्टीन नीट कर्नाटका नीट का क्वेश्चन है। बोल रहा है एक इलेक्ट्रॉन है, अच्छा हाँ ट्वेंटी ट्वेंटी दो हजार बीस में भी ना ऐसा ही क्वेश्चन पूछा है। आपसे एक ऐसा कोई भी रैंडम एटॉमिक नंबर दे देगा और आपसे पूछेगा कि उसका कॉन्फ़िगरेशन बताओ। तो दो बातें याद रखना इसके लिए ना, पहले तो आप लोगों को ना ये सीक्वेंस याद रखना चाहिए, यही सबसे अच्छा कोड है, helium, neon, argon, krypton, xenon and radon. ये मैं कोड बता रहा हूँ, बेस्ट कोड है। हीलियम का एटॉमिक नंबर सबको पता है टू है, इसका टेन है, इसका एटीन है। आगे अगर नहीं याद है तो आप ऐसा कोड कर लेना, इसमें एट का गैप, इधर भी एट का गैप, इधर एटीन का गैप, इधर भी एटीन का गैप, इधर थर्टी टू का गैप, ऐसा चलाना तो आपको एटॉमिक नंबर भी इनके मिलते जाएंगे। इसके एटीन का गैप के साथ कितना हो गया थर्टी सिक्स, अगेन एटी के गैप के साथ कितना, एटीन के गैप के साथ फिफ्टी फोर, अब थर्टी टू के गैप के साथ कितना आया एटी सिक्स। याद रखना है, हीलियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो ये आता है वन एस टू, मतलब हीलियम के तुरंत बाद कौन शुरू हो जाता है तो टू एस, हीलियम के तुरंत बाद कौन शुरू हो जाएगा टू एस, नियॉन के तुरंत बाद थ्री एस, आर्गन के बाद फोर एस, क्रिप्टॉन के बाद फाइव एस, सिक्स एस और सेवन एस। ये कोडिंग है क्योंकि रूबिडियम का क्वेश्चन भी नीट पूछ चुका है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर आपको बस कोडिंग सिखाया हूं। आप सब पूछ रहे हैं एटॉमिक नंबर किसका सिक्सटी फोर। एक कॉन्सेप्ट और याद रखना, एटॉमिक नंबर फिफ्टी एट से लेकर सेवेंटी वन तक ये जो फोर्टीन एलिमेंट होते हैं इसी को आप लोग एक्टिनॉइड सीरीज बोलते हैं। एक्चुअल में फिफ्टी सेवन से लेकर सेवेंटी टू बोला जाता है, पर प्यारे बच्चे याद रखना कि फिफ्टी सेवन डी ब्लॉक का मेंबर है, सेवेंटी टू भी डी ब्लॉक का मेंबर है। डी ब्लॉक से निकलता है फिफ्टी एट से लेकर सेवेंटी वन तक, ये लेंथेनॉइड सीरीज है, ठीक है। सिमिलरली नाइंटी से लेकर वन हंड्रेड एंड थ्री तक 89 डी ब्लॉक का मेंबर, 104 भी डी ब्लॉक का मेंबर। ट्रांजिशन सीरीज की फर्स्ट और सेकंड सीरीज में रहते हैं ये लोग, बट 90 से लेकर 103 तक क्या रहता है, एक्टिनॉइड सीरीज रहती है। क्या रहती है? एक्टिनॉइड सीरीज रहती है। तो ये लेंथेनॉइड, एक्टिनॉइड दोनों के बारे में एक बात जान लेना, all lanthanoid and actinoid series are known as the F block element, वो एफ ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं। साथ ही साथ they all are radioactive substance. अब रेडियो एक्टिव बोलते ही एक पॉइंट और सामने आ जाता है कि जो भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होते हैं ना, they all radioactive substances follows first order mechanism. सारे जो रेडियोधर्मी अभिक्रियाएं हैं वो प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अनुसरण करती हैं। तो this are some important facts, इस पे भी सवाल पूछ सकते हैं, नीट पूछा भी है। यूरेनियम का डिसोसिएशन बोलेगा न्यूक्लियर रिएक्टर में कौन सा ओबे कर रहा है ऑर्डर, तो first order, uranium radioactive है, फर्स्ट ऑर्डर मैकेनिज्म को ओबे करेगा, सिंपल। तो याद रखो बच्चों, ये लेंथेनॉइड सीरीज है, 64 इसके बीच में फंस रहा है, यहाँ 4एफ सीरीज चालू होती है और ये 5एफ चालू होती है। आपको 64 लेना है, मतलब आप समझ गए 58, फिर 59 आएगा, फिर 60 आएगा, 61 आएगा, 62 आएगा, 63 आएगा और क्या आएगा 64। बाकी सब भूल जाओ, इतना तो समझ गए कि इसमें एफ ब्लॉक तो फंसने वाला है। फोर फिफ्टी एट के लिए क्या आने वाला है, four F one, four F two, four F three, four F four, four F five, four F six, four F seven. क्या आया? Four F seven. आपको चेक करना है क्या फोर एफ सेवन वाला कोई ऑप्शन है? बिल्कुल है, हो गया। रटना नहीं है कि 64 तक आप लोग आप बाबू की स्कीम से एक्सपेंशन कर रहे हो और एटॉमिक उसका कॉन्फ़िगरेशन ला रहे हो। दिमाग लगाओ, ये दो कोड याद रखो, बाकी ये कोड याद रखो, इस कोड को कैसे यूज करेंगे एक सवाल आगे आएगा ना, वहां पर अपने आप क्लियर होगा। ये कोड मगर याद रखना, इसके थ्रू हीलियम के बाद two S, three S, four S, five S, six S और सेवन एस ऐसा चलता है। चलो हम लोग भी चला लिए, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। इसमें दो सवाल फिर से हमारे सामने दे दिया बच्चों, देख लीजिए, ये एक सवाल है, ये भी एक सवाल है। दोनों सवाल हमसे क्या कहना चाहता है? अरे हम तो ये लेना चाहते थे, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉनों की संख्या लानी है इन सबशेल। ध्यान दो, इस बार ऑर्बिटल नहीं बोला, इस बार क्या बोला है, सबशेल बोला है, उपकोषों में। ऑर्बिटल बोलता है ना तो दो इलेक्ट्रॉन, बात ही खत्म, चाहे कुछ भी पूछ ले, बट सबशेल बोल दिया है, मतलब अब थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। L इक्वल टू थ्री दिया है और एन इक्वल टू फोर दिया है, तो प्यारे बच्चे जब एन इक्वल टू फोर और एल इक्वल टू थ्री देगा तो आप समझ गए कि ये फोर एफ है। ये क्या है? फोर एफ है, ठीक है। और फोर एफ में कितने ऑर्बिटल्स होते हैं तो सेवन, एक एक ऑर्बिटल में दो दो इलेक्ट्रॉन जाएगा, मतलब फोर एफ के टोटल सबशेल में टोटल कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे तो आप समझ गए फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। 2012 का पूछा हुआ क्वेश्चन, एकदम आसान, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the correct set of four quantum number for the valence electron of rubidium atom atomic number दिया है थर्टी सेवन क्या दे दिया है? थर्टी सेवन तो मेरे प्यारे बच्चे, मैंने आपको जो कोड अभी अभी दिखाया था, उसको अब यूज़ करने की बारी आ गई। थर्टी सेवन बोला है मतलब पूरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मत खोलने जाना ना। थर्टी सेवन का मतलब थर्टी सिक्स के बाद एक आगे। तो थर्टी सिक्स के बाद एक आगे मतलब आप समझ गए कि रुबिडियम का अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लूँगा तो ये थर्टी सिक्स किसका हो गया? क्रिप्टॉन का। उसके एक आगे, भैया क्रिप्टॉन के आगे क्या आता था? याद आ रहा है? हीलियम के बाद टू एस, नियॉन के बाद थ्री एस, आर्गन के बाद फोर एस, और क्रिप्टॉन के बाद आता था फाइव एस। थर्टी सेवन मतलब ये थर्टी सिक्स हो गया, एक ही इलेक्ट्रॉन और चाहिए ना तो फाइव एस वन। तो फाइव एस वन हमारा बन गया कोड। इसको देखते ही आप समझ गए एन की वैल्यू कितनी हो गई, एन की वैल्यू हो गई फाइव, एन की वैल्यू कितनी आ गई फाइव, एल की वैल्यू कितनी आ गई, एस ऑर्बिटल है तो एल की वैल्यू जीरो, अगर एल जीरो है तो एम की वैल्यू भी क्या आ गई जीरो, और फाइव एस वन है ना तो भैया इलेक्ट्रॉन कहाँ है, अपवर्ड स्पिन में है, तो इसके स्पिन क्वांटम नंबर की वैल्यू क्या आई, प्लस हाफ। क्या ऐसा कोई ऑप्शन दिया है फाइव जीरो जीरो प्लस हाफ? बिल्कुल दिया है, हो गया आंसर। तो ऐसे ही अगर रुबिडियम ना देके कोई और देता, कोई 47 वाला पूछ देता, तो 47 वाले के लिए आप चेक करते हैं कि वो 36 और 54 के बीच में फंसेगा। अब या तो आप 36 से 47 के बीच में आगे बढ़ जाइए, मतलब 11 रैंक आगे बढ़ जाओ, ऐसे समझिए कॉपर फैमिली का है, बात खत्म। या तो आप पीछे से आ जाओ, 54 से पीछे आ जाओ, 47 के आसपास फैमिली फंसा लो। तो इस तरीके से आप काम करके ना फैमिली सेलेक्ट करोगे कि इस फैमिली का है, और हर फैमिली के जो जनरल एटम होते हैं उनका आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो आता ही है, तो आप डील आराम से चाहे क्वांटम नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ ले, चाहे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ ले, दोनों ही अब आपसे डील होने वाला है। चलो प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये दोनों सवाल हो गए, फिर से दो सवाल हमारे बोर्ड पे आ चुके हैं। ये क्या क्या सवाल है, तो इस बार तो सवाल में मुझे नहीं लगता कि टाइम लगने वाला है किसी को। भैया एक सवाल ये है, दूसरा सवाल ये है, सवाल ही सवाल है हमारे पास तो, ठीक है। पूछ रहा था orbital angular momentum of p electron, मैंने पहले ही बोला था ना पी इलेक्ट्रॉन के लिए क्या था भैया, root three by two h by pi, अभी तो पढ़ चुके हैं, अलग से क्या ही सॉल्व करूं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the total number of atomic orbitals, atomic orbitals in fourth energy level, n equal to कितना दिया बच्चों, फोर। याद रखना एटॉमिक ऑर्बिटल का नंबर अगर आपसे पूछ दिया जाए ना, एटॉमिक ऑर्बिटल का टोटल नंबर पूछा जाए तो उसका फॉर्मूला याद रखना एन स्क्वायर, मतलब फोर स्क्वायर कितना हो गया सिक्सटीन, कहानी खत्म।
अगर इसी में टोटल इलेक्ट्रॉन्स पूछ दिया जाए तो आप सबको पता है कि एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं। तो अगर एन स्क्वायर ऑर्बिटल है तो इलेक्ट्रॉन क्या हो गया? टू एन स्क्वायर और इसको तो आप लोग जूनियर क्लास में भी नाइन टेंथ में भी यूज़ करते थे। यही तो बोरबरी स्कीम था। तो टू एन स्क्वायर फॉर्मूला क्यों आता था? क्योंकि ऑर्बिटल एन स्क्वायर आते हैं। तो अगर आपको एन की वैल्यू पता हो तो ऑर्बिटल पता चल जाएगी। थर्ड एनर्जेटिक लेवल बोलता और उसमें ऑर्बिटल पूछता, nine orbitals eighteen electrons, very easy. चलिए देखिए अब के जो सवाल है ना, अब आप लोग जैसा जैसा पीछे जा रहे हैं आप देख रहे हैं सवाल इजी इजी होते जा रहे हैं। यही तो खेल है ना। अभी के जो पैटर्न थे मतलब 19 20 18 17 दमदार दमदार सवाल थे। इसलिए मैं बोलता हूँ लास्ट फाइव ईयर टेन ईयर्स का ही पेपर मैटर करता है। अब आप बोलेंगे सर थर्टी ईयर्स तक का आप नीट का पेपर कराइए, नॉट कंपलसरी, वो पुराना जमाना हो गया, वैसे सवाल पूछे भी नहीं जाएँगे। हम अगर इधर से ही हम लोग पूरा का पूरा रिवाइज करते जा रहे हैं ना। चलो प्यारे बच्चों, ये क्वेश्चन अच्छा है। आपको क्या पूछ रहा है, आपको एनर्जी का रेशियो दिया हुआ है, E one upon E two की वैल्यू दी हुई है। ई वन है ट्वेंटी फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट का और ई टू कितना दिया है, फिफ्टी इलेक्ट्रॉन वोल्ट का। मतलब मैं एक बात तो समझ गया कि E one by E two जो आया है वो आया वन रेशियो टू। अब आपको वेवलेंथ के टर्म्स में आंसर पूछा गया तो रिलेशन तो याद होगा ही। ई इक्वल टू हमने पढ़ा है एच सी बाई लैम्डा, मतलब एनर्जी कहीं ना कहीं वेवलेंथ के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। मतलब ये जो E one by E two आया है यही lambda two by lambda one आएगा, बात ही खत्म। इनवर्स प्रोपोर्शनल आया ना रिलेशन, मतलब आप सीधे समझ गए lambda two by lambda one equal to क्या मिला मुझे वन बाई टू। एक काम करो क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो तो two lambda two equal to आया लैम्डा वन। क्या ऐसा कोई ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है क्या, lambda one equal to two lambda two? बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी। कहानी हो गई खत्म। ये था आपका जनरल फॉर्मूला, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इस फॉर्मूले से रिलेटेड वो एक बार न्यूमेरिकल पूछ दिया, इस बार थोड़ा सा डाटा वाटा घुमा फिरा के आपसे रिलेटेड कॉन्सेप्ट ओरिएंटेड सवाल पटक दिया। यही तो खेल है ना नीट का, टफ नहीं पूछेगा, जो पूछा है उसी में से पूछेगा। इसलिए तो हम ये सेशन को कर रहे हैं ताकि 20, 25, 30 मतलब जो भी हमारे पास एक दो महीने हाथ में है आपके पूरे चैप्टर में करा दूँ ना, ठीक है। आप बहुत जल्दी जल्दी ये सारे वीडियोस आते जाएँगे आपके पास। विद इन मेरा टारगेट ही है कि हार्डली मतलब इस मंथ के एंड तक में ही हम पूरा का पूरा आपके सामने पूरा केमिस्ट्री रख दें, ठीक है। थोड़ा टॉलरेट कर लेना, मगर उसके लिए रिक्वेस्ट है भाई, क्योंकि आपको ये करना पड़ेगा। हम मेहनत कर रहे हैं तो आपको भी, हमारे लिए भी तो थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। मजाक कर रहा हूँ, जो भी आप ब्लेसिंग देंगे वो हमें स्वीकार है। चलो बच्चे आगे आ जाता हूँ।
ये देखो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी पे पूछा हुआ क्वेश्चन, जबरदस्त क्वेश्चन। अच्छा नहीं, हाइजेनबर्ग पे नहीं है, वेवलेंथ पूछ दिया है। ठीक ठीक ठीक। क्या क्या डाटा दिया है? डाटा देखो, घबराओ नहीं, न्यूमेरिकल से घबराना नहीं। दिया है मास दिया है कितना भैया, 0.66 केजी, कोनो बात नहीं, चलने दो। स्पीड दिया है कितना, 100 मीटर पर सेकंड। फिजिक्स की तरह सोचो इस सवाल को, किलोग्राम को ग्राम में पलटने मत जाना, केमिस्ट्री में करते हो ना किलोग्राम को ग्राम में, बोल रहा हूँ फिजिक्स की तरह समझो। The associated wavelength will be lambda लाना है और एच की वैल्यू आप सबको दी हुई है। तो भैया ये तो डी ब्रॉगली इक्वेशन दिखता क्या, lambda is equals to h upon m v, कहानी खत्म। एच की वैल्यू पता है, कितनी पता है भाई, क्वेश्चन में दिया है ना, ये क्वेश्चन में दिया है 6.6 इंटू टेन की power minus thirty four divided by M दिया है zero point six six into V दिया है कितना 100। तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका 6.6 इंटू टेन की power minus thirty four divided by sixty six. ये मल्टीप्लाई करेगा तो अब ये 6.6 और ये 66 10 में चले जाएगा, और ये नहीं, हाँ 10 में तो जाएगा, और ये पलटी मार के जब ऊपर आएगा ना, जब ये ऊपर आएगा, क्या था, एक मिनट, 100 मीटर था, अरे सॉरी सॉरी 0.66 है ये, मैंने गलती से, ठीक तो है, और 6.63 10 की पावर माइनस थर्टी फोर। तो इसको जब ऊपर लाएँगे तो ये फाइनली आप लोग को क्या करने वाला, अच्छा एक मिनट एक मिनट, ये ऐसा काट लीजिए ना आप लोग सीधे सीधे, पॉइंट सिक्स सिक्स इंटू क्या हो गया हंड्रेड एम वी। डाटा जब सॉल्व करेंगे आप लोग तो सीधी सी बात है कि ये टेन, टेन आया, ये टेन पलट के जब ऊपर जाएगा तो टेन की पावर में क्या हो जाएगा माइनस वन, मतलब टेन की power minus thirty four, ten की पावर माइनस वन मिलके क्या हो गया टेन की पावर माइनस थर्टी फाइव हो गया आंसर। कितना आसान, वन लाइनर क्वेश्चन पूछता है ना, वन लाइनर पूछता है, एक फॉर्मूला लगाओ कहानी खत्म करो, डरना तो है नहीं न्यूमेरिकल से, फुल स्कोर मारना है, ठीक है। चलो अगला सवाल आते हैं। एक्चुअल में ये मेंस का क्वेश्चन था <laughs> चलिए ठीक है कोई बात नहीं। Maximum number of electron in a subshell of an atom of is determined by the following. याद रखना, अगर मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लेना हो प्यारे बच्चों, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर लेना हो, ठीक, तो आपको याद है किसी भी शेल या सबशेल में बोले तो अगर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू दी हुई है तो टू एन स्क्वायर रूल, और अगर azimuthal quantum number, sorry maximum number of electron, azimuthal quantum number के टर्म में लेना है तो this is four L plus two, या कई बार इसी को हम लोग two times two L plus one के नाम से भी जानते हैं। तो क्या हमारे पास है ऑप्शन? बिल्कुल है, यही मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ठीक। फॉर्मूला है ये, डायरेक्ट आपको याद रखना है।
चलिए 2009 हो गया, 2009 में ही एक सवाल और आया है। Which of the following is not a permissible arrangement of electron in atom. और ये आप लोग को क्वांटम नंबर दिए हुए हैं। भैया एक बात समझना, क्वांटम नंबर दे दिया ना तो n की वैल्यू से l की वैल्यू हमेशा छोटी रहेगी, n की वैल्यू से l की वैल्यू हमेशा क्या रहेगी, छोटी रहेगी, मतलब कभी उसकी इक्वल भी नहीं आ सकती। ये एक कॉन्सेप्ट। सिमिलरली दूसरा कॉन्सेप्ट, जो L की वैल्यू और M की वैल्यू के बीच का रिलेशन है, तो L की वैल्यू M की वैल्यू से या तो छोटा रहेगा या उसके इक्वल भी चल जाएगा। और तीसरा कॉन्सेप्ट, M की जो वैल्यू होती है वो माइनस एल से लेके जीरो से लेकर प्लस एल तक में वैलिड करती है। ये तीन कॉन्सेप्ट को याद रख के ना आपको काम करना है। ध्यान देंगे, पहला वाला बोल रहा है which of the following is not permissible ना, कौन पॉसिबल नहीं है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप केवल एन, एल और एम पे ध्यान देना। यहाँ एन फाइव है, एल थ्री है, चलेगा नहीं चलेगा? बिल्कुल चलेगा। और अगर एल थ्री है तो एम की वैल्यू माइनस थ्री से लेकर प्लस थ्री सब कुछ हो सकती है। जीरो बोलता है लेने को, ले लो, एस को ध्यान मत दो, भूल जाओ उसको। यहाँ एन थ्री है, एल टू है, चलेगा क्या? हाँ चलेगा, क्योंकि एल की वैल्यू एन की वैल्यू से क्या छोटी है, एक्सेप्टेबल है। बट एम की वैल्यू क्या माइनस थ्री आएगी क्या? तो नहीं आ पाएगी ना, क्योंकि एम की वैल्यू माइनस एल से लेकर प्लस एल तक होती है, मतलब माइनस टू से लेकर प्लस टू तक होगी, माइनस थ्री नहीं होगी। मतलब हमसे पूछा था कौन पॉसिबल नहीं है, तो ऑप्शन बी पॉसिबल नहीं है। ठीक है, आगे भी देख लो, यहाँ के लिए भी एल जो है एन से छोटा है और एम माइनस टू के रेंज में गया है, सेम ये भी सही था। तो ऐसा क्वांटम नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन ना पूछा जाएगा, ध्यान देने वाला यही तीन कोड है, इन तीनों पे ही ध्यान देना, हर सवाल आपसे लग जाएँगे। ठीक है, आसान है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, ये हाइजेनबर्ग से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। क्या बोल रहा है, घबराना नहीं है, <laughs> ठीक है। बोल रहा है uncertainty in position and momentum are equal. बोल रहा है कि भैया हाइजेनबर्ग में संवेग में अनिश्चितता और स्थिति में अनिश्चितता दोनों बराबर है, मतलब डेल्टा एक्स इक्वल टू बोल रहा है डेल्टा पी। समझ में आ रही बात? डेल्टा एक्स इक्वल टू बोल दिया डेल्टा पी क्वेश्चन के अनुसार। आगे बोल रहा था अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी, वेग में अनिश्चितता लाओ, कोई दिक्कत नहीं, आपको जो पता है आप वो लगाओ। आपने तो ये पढ़ा है ना कि delta x into delta P always greater than equal to h upon four pi. Actual में ये N H upon four pi होता है, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर तो डेल्टा एक्स और डेल्टा पी आपस में इक्वल है, मतलब इसे डेल्टा एक्स की जगह भी मैं डेल्टा पी ही लिख दूँ तो ये डेल्टा पी का होल स्क्वायर हो जाएगा, always greater than equal to h upon four pi.
अब प्यारे बच्चों आपको पता है momentum is equals to nothing but is mass into velocity का क्या कर रहा हूँ, होल स्क्वायर, इसको इक्वल लेके चलता हूँ। अब एच अपॉन फोर पाई, मास जो है वो हमेशा कंजर्व रहता है, कांस्टेंट रहता है। केवल न्यूक्लियर लेवल पे inside the nucleus mass change होता है, क्योंकि वहाँ मास डिफेक्ट का कॉन्सेप्ट, द्रव्यमान क्षति का केस आता है। अदरवाइज मास कैसा लिया जाता है, कंजर्व लिया जाता है। तो ये कंजर्व है तो ये बाहर आ जाएगा, तो जब ये बाहर आएगा तो ये हो जाएगा एम इंटू डेल्टा वी का square equal to H upon four pi. तो यहाँ से, यहाँ से हम ये बात समझ पाएँगे कि यहाँ से जो मेरा डेल्टा वी का स्क्वायर आएगा ना बच्चों, वो क्या आएगा, एच अपॉन फोर पाई, और ये जो एम स्क्वायर है ये यहाँ आके मल्टीप्लाई हो गया, तो नीचे आ गया, डिवाइड हो गया एम स्क्वायर। मुझे पूछा गया अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी, अनसर्टेनिटी का मतलब डेल्टा वी, इसी को तो बोलते हैं अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी। तो वो रूट लगाएगा, जैसे ही रूट लगेगा अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी क्या हो गया, H upon M square into four pi. तो आप समझे कि रूट के अंदर से फोर का बाहर निकल गया टू, एम स्क्वायर का निकल गया एम, और रूट के अंदर फंसे रह गए H by pi. Is there any option? बिल्कुल है। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर सी है। तो आसान है, एक बार इसको भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऐसा घुमा घुमा के आपसे सवाल पूछेगा, बट सवाल कुछ नया नहीं पूछा। जितने भी न्यूमेरिकल आपने देखा, आप सारे न्यूमेरिकल में एक बात समझ पा रहे हैं कि जो साइंटिफिक रूल्स हैं, जैसे ये हाइजेनबर्ग पे था, कभी डी ब्रॉगली पे पूछ दे रहा है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला ओरिएंटेड सवाल पूछता है और वो साइंटिफिक सवाल ही पूछता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से, the measurement of electron in position associated with an uncertainty in momentum which is equals to दुनियादारी। मतलब संवेग में अनिश्चितता आपको दी हुई है, कितना दी हुआ है भाई, टेन की power minus eighteen gram centimetre per second. ठीक है, अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम दिया है, संवेग में अनिश्चितता। आगे बोल रहा है the uncertainty in electron velocity is, electron की वेलोसिटी में अनसर्टेनिटी डिमांड कर दिया है। अरे बड़ा प्यारा सा सवाल। अब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इस बार दिया हुआ है, जो सबको पता है nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन किलोग्राम होता है, या ग्राम में लेना है तो माइनस ट्वेंटी एट ग्राम लेना पड़ता है। ये भी ग्राम में, ये भी ग्राम में, तो हम टेंशन फ्री, कोई दिक्कत की बात ही नहीं। भैया आपको पता है डेल्टा पी को ही तो हमने लिखा था एम इंटू डेल्टा वी, तो अगर डेल्टा वी चाहिए, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी चाहिए, अनसर्टेनिटी इन क्या चाहिए, ये देखो अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी, तो वो हो जाएगा डेल्टा पी बाई एम।
Delta P uncertainty momentum दिया है टेन की power minus eighteen divided by nine into ten की पावर माइनस ट्वेंटी एट। ये माइनस ट्वेंटी एट ऊपर जाके प्लस ट्वेंटी एट हो गया, मतलब टेन की पावर बचा ऊपर टेन डिवाइडेड बाई नाइन। एक काम करता हूँ, इस टेन की पावर टेन को टेन इंटू टेन की पावर नाइन बाई नाइन लिख देता हूँ। अब ये टेन बाई नाइन जब सॉल्व होगा ना तो ये one point one into ten की पावर माइनस टेन की पावर प्लस नाइन आएगा। किसमें? सेंटीमीटर पर सेकंड में, क्योंकि ये यूनिटी सेंटीमीटर पर सेकंड में थी। क्या ऐसा कोई ऑप्शन है हमारे पास? बिल्कुल दिख रहा है। ये वन पॉइंट वन को वन मान लिया है, टेन की पावर नाइन सेंटीमीटर सेकंड। फिर से नॉर्मली फॉर्मूला ओरिएंटेड क्वेश्चन, और आप ये देख पाए कि 2009 8 में ये क्वेश्चन आया, 2008 में ये क्वेश्चन आया, और 2009 में उसने इसको लाके पटक दिया था। देखो इसको सेम वही कॉन्सेप्ट था, हाइजेनबर्ग वाला ही था। तो नीट रिपीट करता है खुद को बार बार, यही बात तो कह रहा हूँ, इसलिए तो हम पंद्रह साल का पेपर बना रहे हैं, क्योंकि उम्मीद है कि इससे बाहर आपका कॉन्सेप्ट भी ना आए। जो पढ़ाई नहीं भी किए होंगे ना, ये पेपर एनालिसिस ही इतना ज्यादा डिटेल में हो रहा है, पूरे एक एक कॉन्सेप्ट को बताते चल रहा हूँ। अगर आप इसका भी नोट्स बनाए, इसी को अच्छे से रिवाइज करें तो होप सो आपके सवाल लग जाए। हर चैप्टर से एक एक चैप्टर का एक एक सवाल भी लगाना, स्कोर बन जाएगा। ठीक, चलो प्यारे बच्चों, consider the following set of quantum number. कुछ क्वांटम नंबर दिया हुआ है, बोल रहा है which of the following set of quantum number is not possible. वही कोड, देखो ऐसा ही सवाल मैंने पहले भी आपको बोला। नॉट पॉसिबल के लिए आपको देखना क्या रहता है, एन की वैल्यू एल की वैल्यू से हमेशा क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए। ये तो आपने पहले पढ़ा है, ये हमेशा बड़ा होना चाहिए एल से। एल की वैल्यू एम की वैल्यू से या तो बड़ा होता है या तो उसके इक्वल होता है, और एम की वैल्यू माइनस एल से लेके जीरो से लेके प्लस एल के बीच में होता है। दिस थ्री पॉइंट्स, इन्हीं को की बाँध के चलना है। यहाँ एन थ्री है, एल जीरो है, एम जीरो है, चलेगा, एल की वैल्यू छोटी है ना। यहाँ एन की वैल्यू कितनी है, टू है, और एल की वैल्यू टू है, क्या ये चलेगा? बिल्कुल नहीं चलेगा, चलने ही नहीं देंगे। काहे कि एल का वैल्यू कभी भी एन के इक्वल नहीं आ सकता, हमेशा उससे छोटा होगा, क्योंकि एल की वैल्यू ही होती है ना zero to N minus one, zero से एन माइनस वन तक होती है, ठीक, उसे हमेशा कम रहेगी। एन फोर है, एल थ्री है, चलेगा, और एल थ्री और एम माइनस टू है, ये भी चलेगा, ये भी चलेगा, मतलब ये सही है। एन वन है, एल जीरो है, चलेगा, बट एल जीरो होते ही एम की वैल्यू तो भैया जीरो ही रहेगी ना, ये नहीं चलेगा। एन थ्री है, एल टू है, ये चलेगा, क्योंकि एल छोटा है एन से, एक्सेप्टेबल। बट जब एल की वैल्यू टू है तो एम की वैल्यू माइनस टू से प्लस टू तक होगी, ये माइनस थ्री बोलता है, ये नहीं चलेगा। मतलब हमसे पूछा क्या गया था, हमसे पूछा गया था, आगे सवाल पढ़ते हैं, अब सवाल को देखा जाए, which of the following set of quantum number is not possible, कौन कौन पॉसिबल नहीं है? तो भैया दूसरा नहीं है, चौथा नहीं है, पांचवा नहीं है, ऐसा कोई ऑप्शन है क्या?
दूसरा, चौथा, पांचवा बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे सवाल पूछे जाएंगे, होप सो आपसे आराम से लग जाए ये सवाल। ठीक है बच्चों, तो ये कॉन्सेप्ट भी था, हमने पहले भी पढ़ा और नीट ने कैसे क्वेश्चन को रिपीट किया ये बात भी अब आप लोग देख पाए। ठीक, आगे याद रखिए एक क्वेश्चन और आ गया, the orientation of atomic orbital is governed by. बोल रहा है कि जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये कक्षक है ना, परमाणु कक्षक, उसका विन्यास किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? तो याद रखिए जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर रहता है ना, ये क्या बताता है? तो ये पहले तो बताता है साइज, आकार, और क्या बताता है? तो ये ऑर्बिट एनर्जी बताता है, कक्षा की ऊर्जा, ऑर्बिट एनर्जी। और क्या बताता है? तो भैया ये ऑर्बिट का एंगुलर मोमेंटम, कोणीय संवेग बताता है, ऑर्बिट एंगुलर मोमेंटम। जब एजीमुथल क्वांटम नंबर की बात करूंगा ना, ये क्या क्या बताता है? तो पहला तो ये शेप बताता है, क्या बताता है? आकृति, ये आकार बताता है, ये क्या बताता है? आकृति। दूसरा ये ऑर्बिट या शेल की एनर्जी बताता है, ये सब शेल की एनर्जी बताता है। मतलब जो मुख्य क्वांटम संख्या है वो कोश की ऊर्जा बताएगा और ये उपकोष की ऊर्जा बताएगा। मतलब मुख्य क्वांटम संख्या ये बताएगा कि एस पी डी एफ में एफ की एनर्जी सबसे ज्यादा है, डी की उससे कम है, पी की उससे कम है और एस की सबसे कम है। बट पी के अंदर जो तीन उपकोष है ना, P X P Y P Z, उनकी एनर्जी लेवल को कौन डिफाइन करेगा? द्विगंशी क्वांटम संख्या, एजीमुथल क्वांटम नंबर। तो ये सबशेल एनर्जी बताएगा। और साथ ही साथ ये और क्या बताता है? तो एक तो नोड वोड के बारे में बताता ही है, क्योंकि एंगुलर नोड सीधे एल के इक्वल होते हैं, ये टोटल नोड बताता है। इसके अलावा ये ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम बताता है, कक्षीय कोणीय संवेग। कैसे बताता है? तो याद तो आ रहा होगा ना formula, H upon two pi root में L into L plus one. ये कैसे बताता था? N H upon two pi, pi है वो, ठीक है, ध्यान दे लेना। स्पिन क्वांटम नंबर क्या बताता है? तो ये इलेक्ट्रॉन के कॉन्फ़िगरेशन को बताता है कि वो क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है। एक्चुअल में ये मैकेनिकल ओरिएंटेशन को बताता है, सीधी सी बात है, या मैकेनिकल कॉन्फ़िगरेशन को। आईआईटी पूछ चुका है इस पे। ओरिएंटेशन जब बात करेंगे ना, तो वो बताने का काम है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, ठीक है। तो अभिविन्यास कौन बताता है? तो याद रखिएगा चुंबकीय क्वांटम संख्या बताता है। इसके अलावा भी हर क्वांटम संख्या क्या-क्या बताता है, तो ये सारी बातों को भी मैंने आपके सामने रख दिया। आईआईटी पहले क्वेश्चन पूछ चुका है स्पिन पे, तो स्पिन क्वांटम नंबर क्या बताएगा? तो mechanical configuration of rotation of electron, मतलब इलेक्ट्रॉन के यांत्रिक घूर्णन को प्रदर्शित करता है स्पिन क्वांटम संख्या। और अभिविन्यास चुंबकीय क्वांटम संख्या। तो ये था हमारा सवाल प्यारे बच्चों।
आगे देख लीजिए, सटासट बनने वाले क्वेश्चन आ गए। बोल रहा है two electron occupy the same orbital distinguish by, मतलब अगर दो इलेक्ट्रॉन के पास एक ही ऑर्बिटल के दो इलेक्ट्रॉन हो, एक ही ऑर्बिटल के दो इलेक्ट्रॉन, तो हमने तो ये देखा था ना, अगर भैया एक ही ऑर्बिटल के दो इलेक्ट्रॉन हो तो उन लोगों के वैल्यू में कहाँ से अंतर आता है, तो ये तो पढ़ चुके हो। अगर मान लो इसका एन की वैल्यू वन है तो इसकी भी वन है, क्योंकि वन एस है, इसका एल जीरो है तो इसका भी एल जीरो है, इसका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जीरो है, इसका भी क्या है, जीरो है, इसका स्पिन क्वांटम नंबर कितना है, प्लस हाफ है, और इसका स्पिन क्वांटम नंबर क्या है, माइनस हाफ है। तो आपसे पूछा गया था कि किसी एक ही कक्षक के दो इलेक्ट्रॉनों में कौन भेद करता है, तो वो है चक्रण क्वांटम संख्या, स्पिन क्वांटम नंबर, क्योंकि रेस्ट सारी वैल्यू इक्वल हो सकती हैं बट स्पिन क्वांटम नंबर कभी इक्वल नहीं हो सकता। होप सो ये बात आपको समझ में आई होगी। ठीक, एक सवाल यहाँ दिया हुआ है, क्या दिया हुआ सवाल देखेंगे, ये क्वेश्चन है, फिर से वही बात पूछ दिया है, मैक्सिमम नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स। हालांकि इस सवाल को तो मैं करा चुका हूं, एन इक्वल टू थ्री, ये, ये समझ गए ना, ये थ्री पी जेड है, थ्री पी जेड मतलब खाली एक ऑर्बिटल हो चुका है, ये सवाल रिपीट हो गया, सॉरी, और ये सवाल भी हो चुका है। फिर बोल रहा है which one of the following set order है ये, ठीक है, are quantum number n electron will have the highest energy. क्या पूछ रहा है, उच्चतम ऊर्जा कहाँ किसमें है? तो भैया हाईएस्ट एनर्जी के लिए आप सबको पता है एनर्जी का ऑर्डर कौन बताया था, एन प्लस एल के रूल से। तो आप यहाँ पर एन प्लस एल करेंगे ना, तो इसके एन प्लस एल की वैल्यू कितनी आ रही है, फाइव, बाकी भूल जाओ। इसके एन प्लस एल की वैल्यू कितनी आ रही है, सिक्स, इसके एन प्लस एल की वैल्यू भी कितनी आ रही है, फाइव, और इसके एन प्लस एल की वैल्यू भी आ रही है फाइव। तो तीन का फाइव है, एक का सिक्स है, और जिसका एन प्लस एल का वैल्यू ज़्यादा है उसकी एनर्जी लेवल भी ज़्यादा है। तो option number B highest energy, उच्चतम ऊर्जा पूछा गया था। ठीक है बच्चों, चलिए लगता है यहीं तक था। तो हमने आज सारी चीज़ों को अच्छे से डील किया और मुझे उम्मीद है कि ये चीज़ आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। आपको वीडियो कैसा लगा मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई फ्रैंकली मैसेज करके ज़रूर बताएं। और अगर वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, आपके लिए हेल्पफुल रह रहा, लग रहा है, एग्ज़ाम के पैटर्न के हिसाब से ये आपके लिए कहीं ना कहीं शॉर्ट टाइम में अच्छा रिवीजन करने का अगर ये माध्यम बनता है तो अपने दोस्तों तक भी इसको जरूर फैलाएं। ठीक है, मिलते हैं दोस्तों। अपने स्तर से मैं पूरा प्रयास करूंगा कि मैं जितना भी बेहतर कर सकूं, थोड़ा सा आपसे भी उम्मीद करूंगा, <laughs> मिलके करना है, अब बेहतर करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नया चैप्टर नया इन्फॉर्मेशन लेके। तब तक के लिए जय हिंद।